गावा फिरोजी की वज़ा से शहर में हुए दंगो पर ग्रह मंत्री में चिंता वेक्त की है इस घटना में जानमाल का काफी नुकसान हुआ है हमारे संबादाता की अनुसार जब देखो खून खराबा लूट मार बॉम ब्लास्ट लगता है टीव वालों की पास को अची ख़बर है ही नहीं तब यह ठीक नहीं है दवाई भाई लेलो अब खड़े रहेंगे नाश्ता कीजिना बैठ जाए दीदी जल्दी बाहर आ जाओ वरना पापा कर मंदिर जाने व अर्जोन सेख भाई साब आगे टाइन क्या हुए अरे अभी तो साड़े अट बजे वो तो पिछले मेने से बजे हैं कई बार का आई यह पुरानी हो गई है से बदल दो यह घड़ी मेरे पिता जी ने आपको शादी में दी थी याद है आपके पिता जी ने तो शादी में कुछ कहा तो ला हाथ दे क्यों भाई सब हथकड़ी लाया हूं तेरे लिए रुक्की ने तेरे खलाफ बहुत सारी अफाईया दर्ज कराई हैं जुर्म क्या है तेरी कंजूसी लवली जनम देन मुबारक तू क्या समझता था पार्टी देने के डर से तू भूल जाएगा त मेरी उमर भी तुझे लग जाए भाई साब घड़ी तो बहुत चांदार है पर आपकी उमर लेके में क्या करूंगा अभी कुछी महीने तो बचे हैं आपकी रिटार्मेंट में भाई साब अपनी रिटार्मेंट के बार में क्या सूचा है क्या करेंगी उसके बार अब आप जनम दोन और आपकी विदाई के लिए हमने आचा में छोटी पाटी रखी है एक पंद तुकाज वेरी गुड़ अरे मेरे शेर शेर नहीं का भई ए राहूल अगर टांग टूड़ जाती तो कैसे टूड़ जाती देसी घीक अक्माल है अच्छे अच्छो को उठाया है फिर फ आपने सारे घर को बड़ा सर पर जड़ा रखा है तो चुप रहे हैं अले बड़ा वही होता है तो बच्चों को साह रेकर चलता है अब यहीं खड़े रहना है कि डूड़ी पर चलना है कि अवड़ा रखा है कर देश भक्ति की शराब पी रखी है कुर्सी पकड़ के बैठा है उपर से कहता है किस देश के गैर कानूली दंदों को ताला लगवाएगा हमारे लॉबी के लोग मुझसे शिकायद करते हैं कि हम अपने आदमी को सीम की कुर्सी पर क्यों नहीं बिठाते कब तक बरदास्ट करना पड़ेगा सीम को दूसी तरह पुलिस आपके पीछे पड़ी है कि भाई मैं आप से बात कर रहा हूं और आप इस घटिया खिलोने से कंदर कर मुझस से कृति पुलिगाद नहीं मॉटत का पैगाम है कि अगर तोजी कुछ हो जा जाता हूं तो जिगा रहे मेरी जारे यार आईए चीफ मैना अग हालूगया इस ते ही है रेलाक्स। रलाक्स। मैं हुनने बाई। मैं हुनना। यह मेरा ठेन तेरा काम नहीं। मुर्ण चीते जीत कोई माउत का खेल नहीं कहलेगा। ज़िए नहीं आ Awesome? तेरे दमनन टेमें कोई दाग नहीं जेहना चाहता ह Fire ण्याखा नहीं लो 느 reflection बादा है इतना नशावरूंगा कि हर चवान बनावर्द कर दूगा आतां का वो बाजार लगाऊंगा अखेज चारु तरफ हमारे बारु दूँगे वो सिकंदर था जो भाग गया मगर हमारा सिकंदर राज करेगा और रही बात सीएम की उसका फेल तो फत्म हो चुका है मेरे प्यारे बच्चों मुझे आज बड़ी खुशी हो रही है कि मैं आज उन्हें संबोधित कर रहा हूँ जो कल इस देश का भविश्य बनेंगे आज हमारे देश में जहां चारों तरफ दंगा, फसाद, भरष्टाचार और सांप्रदाइकता की आग फैली हुई है इन हालातों में हमारी जिम्मेदारी अपने बच्चों के प्रती और बढ़ जाती है प्यारे बच्चों के प्रती और बढ़ जाती है अरजुन, जाब मेरी जोगा खड़ा हो गया आज सार, नीता होगा अपने नीता, आपको नस्दीक से देखने का बहुश होगे भारत माता की ने भारत माता की ने भारत माता की अरजुन, जार्थ माता की आज सांधी आज साथी जास्थी करे ले, ताय ले ले, जाने का तरीका है जाने का तरीका और आजुन, जाने का तरीका है जाते जाते अपनी उम्र मुझे दे गए भाई साथ पता नहीं कितने सपने देख रखे थे छे महीने बचे थे रेटायर्मेंट में जाना मुझे था अगर भाई साथ ने जगे बदर ली तेरी मौत अपने सर ले ली भाई साथ जिन्दगी का क्या भरुसा कभी भी किसी को कुछ भी हो सकता है एक भाई से बढ़कर थे वो सब एक जटके में मुझे तो भी यकीनी आता कि वो अब वो कभी मेरा नाम लेकर नहीं बुलाएंगे हम लोग कभी एक साथ जूठी पर नहीं जाएंगे जो होना है सो तो होता ही है यह सब नसीब का खेल पता नहीं मेरे नसीब में क्या लिखा है अब यह सारा अतंक वाद अभी रिटार्मेंट में कुछ साल बाकी है पता नहीं बचूंगा के नहीं शुप शुप बोले जी ऐसी बाते मत कीजिए भगवान पर भरूसर रखेना वह सब ठीक करते का बस पेटे बस पता है जी अब ठीक हो यह अब अब कुछ नहीं होगा तेरे पापा को अर्चन ऐसे क्या देख रहा अब कल तक इस खूरसी पर भाई साब बैठा करते थे हर पाल हर वक्त मेरे साथ लगता है भाई साब की जगे कोई नहीं भर सकता जख्मा और कूरसी वक्त सब भर देता है साब यह कूरसी भी बढ़ दी यह हैं हाँ सब ने पंजाब पुलिस में से खास ओफिसर बुला है वह यह आपका नया पाटनर है पंजाब पुलिस और मुंबई में दो दिन नहीं टिकने वाला वैसे आपके पंजाब के ओफिसर हैं कहां लचीपी ने गए यह देख लेखोंगे कॉलेज में ड्रॉट पेड अबने आपको कारून के हबारे कर दो अगर किसी भी स्टूडेंस को श्वाब तो तुम लोग पुलिस और उनके प्छाएं के हबारे कर दो मैं तुमें आखरी मौका देता हूँ तुम लोग यहां से बच्चकर किसी बेसूरत में नहीं जा सकते मैं तुमें आखरी मौका देता हूँ मैं तुमें आखरी मौका देता हूँ मैं तुमें आखरी मौका देता हूँ आखरी मौका देता हूँ मैं पहली बार ही सुन लिया था मार देगा तेरे चेहरे पे मुझे मौत दिखाई दे रही है हाथ क्यों काम रहे हैं अध्यार दिखाने से कुछ नहीं होगा तेरे पास सिर्फ तीन रास्ते हैं पहला तो अपने आपको मेरे हवाले कर दे तो मैं तुछ इतना मारूंगा के तू वैसे ही मर साएगा तीसरा तू यहां से नीचे चलांग मार दे ज्यादे से ज्यादा तेरे हाथ पे टूट जाएंगे यहां तो यह करते है क्रों कि अभावा कुल कुहां थुछ आयां चीजिए ये पाई कुलिवाभा और कुद्गम्भा तुमने उस पर गोली क्यों चलाई यह आपके सीनियर आफिसर है आरजुन सिंग सर तुम तो से पकड़ चुके थे पता है आप वो जिंदगी पर चल नहीं पाएगा मैं भी यही चाहता था कि वो जिंदगी पर याद रखे कि जुर्म करने का अंजाम क्या होता है इस नौट त वे यह तरीका गलत है भई मेरा तो यही तरीका मैं शहर मैं चोर पोलीन का खेल केलने मंए आई कि जुर्म वो बेमारी है जिसका इलाज मैं है कर दो कर दो कर दो कि अपने को क्या समझता है खुद भी मरेगा और मुझे भी मरवाएगा पागल है पागल मैं पागल हो जाओंगी निश्या किसी हीरो ने किसी फिल्म में अपनी हीरो इनको भी आसे नी बचाया को जैसे मुझे बचाया ओके बाबा ओके इस टू मच ही रो बड़ा आपने आपको हीरो समझता है पुलिस में सिरफ दलेरी से काम नहीं चलता अकल की ज़रूरत पड़ती है अई रभा क्या उसमें जरा से अधिक नहीं है मेरी अकल तो फेल होगी निशा एक हीज तो हैंसम हीज तो कूल एक तूमार यार अश्चाव रिटायर्मेंट में कुछ साल बाकी है आराम से कट जाएंगे पर मुझे नहीं लगता के रिटायर्मेंट क्यसी बात कर रहें आप आप ही ना है वही बहुत पूरे जिसम में बिजली जॉट गई फुची जी उपर नीचे आगे पीछे खुद के तो कोई आगे पीछे है नहीं मगर दूसरों को तो भी बच्चे है खुद भी मरेगा और दूसरों को भी मरवाएगा या वाँ ए चुपक्या हो यार राहूल यह पापा को क्या हो गया यार आइटिंक इट्स प्रोफेशनल जैलिसी हाँ राजकल लगी राजकल अचाला किसे कैसे सबर सेकंदर सबर रख उसकी किसमत अच्छी थी भाई जो वो पच गया लेकिन अगली बार से कभी कभी किसमत मौत से पहले पहुंच जाती है लेकिन इस बार मैं किसमत कभी मौका नहीं दूगा मौत इस बार सी दे उसके हाथों में होगी स्टॉप जी वो सीम से आपका पोन रहे गया थी इस्क्यूज मी आपका फोन पोन तेंक यू अच्छिए लेकिन अपका अपका थाथ लेफ से एकिन अपक थावा थी वोगष्वाब वोड़ोफ ख्ली च्छ बार हाफ़ष्छिश च्रीप अपका ते सीम लेकिन जीव देवाथ जीवाब सबस्टेए पाइब कोन थे हम पांच लोग थे सर और मारा एक आदमी सियम्स अपकी कार में ड्रैवर के साथ बैठा था जो ब्लास्ट में बारा गया यह सब कैसे हुआ यही तो समझ में नहीं आया सर हमारी तरब से कोई देल नहीं थी प्रशंथ सब यह जितने लोग मौजू सब को राउंड अप करो और सब का बयान लो यह सर पूश्टाश करके हम अपना टाम वेस करें अर्जुन सिंग जी करने माला तो अपना काम करके चला गया तो आपके सवालों का जवाब देने के लिए थोड़ियां बैठा होगा देखो यह तुमारा शहर नहीं मुंबई है यहां हर काम काइदे कानून से होता है फूंक फूंक कर कदम रखना पड़ता है मुझरिमों से जादा पुलीस को इसलिए रफ्तार इतनी धीमी है रफ्तार का पता तो उस दिन चलता है बरकुरदार जब मालूम पड़ता है कि जिससे पूछताच कर रहे हो वो किसी वी आई किताबै वही पड़ी है तूलब अपना निकालता हूं , मैं चोरसेपाइ के खेल में यकीन नहीं है तूल रिचाट नहीं है मैं मुझरीजरक पगता हूं जनल में छोड़ देता हूं मुझरम को जजनल में भागने की अजादी है और मुझे शूट करने की है यानि ज से यह मगर मेरी गोलिया नहीं तो तुम उने मार डलते हो कैंसर को खतम करना हो तो उनके कीड़ों को मानना पड़ता है अगर हम उन कीड़ों की सहत का ख्याल रखेंगे तो मरीज मुर जाएगा हुआ हुआ है हमारे सोर्सेस का कहना है कि गावा फिरोजी शहर में ही है मगर वो कहा है और उसका अगला कदम क्या होगा इसका हम सिर्फ अंदाजाई ही लगा सकते हैं सर उसका भाई सिकंदर भी इसी शहर में है गावा फिरोजी जो भी करेगा सिकंदर की मदद से करेंदर पर तो पिर हमें चीफ मिनिस्टर साहब की आत्मा की शांती के लिए दो मिनिट का मोन रखकर अपने अपने घर चले जाना चाहिए और जो लोग शादी शुदा है वो अपने बीबियों के काम में हाथ बटा है और जो लोग नहीं है वो अपने ले बीबियां ढूंड़े करन सिंग तुम्हें सीनियर अफसरों के सामने ऐसी भाषा इस्तिमाल करने के लिए मैक मैं से माफी मागने चाहिए मेरे माफी मागने से अगर गावा फिरोजी और सिकंदर को पकड़ने में मदद मिल सकती है तो फिर ठीक है I'm sorry आप समझते हैं कि गावा फिरोजी और सिकंदर को पकड़ना बच्चों का खेल है बच्चों का खेल नहीं है मगर हम भी कोई बच्चे नहीं है क्या नहीं है हमारे पास बहादूर सिपाही, हत्यार, कानून की ताकत, सरकार की सारी मशीनरी और क्या चाहिए हमें सर इनमें ऐसी कोई चीज नहीं है जिसे गावा फिरोजी और सिकंदर पैसे की मदद से करीद न सके सर हम जतनी मेहनत अपनी नाकाम्यावी के बाहने ढूने में करते हैं अगर उतनी ही मेहनत हम अपनी काम्यावी के लिए करें तो हमें बहारे विड़ने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी करन तुम हद से बाहर जा रह वख बाहर जाने की ज़रूरत है और अगर हम लोग हद से बाहर नहीं जाएंगे नहीं है किसी भी टेर्रियर्स को पकड़ने के लिए ड्यूटी नहीं जिनून की जरूरत है जिनून जिसमें चाहे जान भी चली जाए सेर आप अधा फीरोजी का mau विए झाल गाब केस मुझे दीजिए चंद दीनों में मैं कावा फिरोजी को आपके सामने जिनदा या मुर्दा हाधिर करूंगा और नहीं कर सकी थो आज इस से गावा फिरोजी केस की फाइल में तुम्हें साथ ता हूँ किस में अरजुन सिंग क तुम्हारे पार्टनर होंगा तुम्हें मालूम है गावा फिरोजी इतना खतरनाक है तुम्हें खुदकुशी करने का इतना शौक है तो पर पुलीस में क्यों बढ़ती हुए पुलीस से बाहर रहके भी खुदकुशी कर सकते हो देखो तुम्हारा तो कोई आगे पीछे है न आगिश्वा नहीं पता नहीं तुम्हारे शयर में अगवार पहुझत भी या नहीं एक बात खोर से सुन लो गावा फिरोजी का पीछा करना अपनी मौत का पीछा करना है मैं अपनी मौत नहीं कर रहा हूं मौत पिछह के नहीं पूर रही है मौत की उस्यënten में कियोते यह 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 यह, यह, यह यह, यह, यढूअझे वे, हóriaँएपोर यह,łem उढूखेँ, यह यूने सबस्पनाला कानीज सबस्टों. नसल अब है?. Nżenie कर यह, कर यह, माँईझें, क्यो Nuclear macht, सुपर्णाया यह यह, यह यह, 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 है यह, हॽ। नचा बनाए होश में है मैं, नचा देते हैं तो क्लब 2,000 जाओ, नचा वहां से कां कां सप्लाय होता है, सब मालूम पर जाएगा, हाँ जानते हो मैं कॉन हूँ? जानता हूँ, you can do it, मैं, देखा है, क्लब 2,000 मेटर डाउन करो, टक्सी फिर मिलेगा, किसी न किसी मोर पर बाल लेट लेगा, बिल्क पागला हाँ मैं परी बार इस तरह की क्लब में आरही हूँ, अगर पापा को पता जागा रही है, तो मैरी ड्रेस कैसी लगई? काई, कोचिस, I'm really nervous, यार, तुस पापा को ना पता चले, देख निशा, वो लड़की कैसी पागलो की तरह डांस कर रही है Excuse me, eh, तु काण जारी है मच्छोपर? Relax, काचर, मैं अभी आरही हूँ अभा द्रिंका? नहीं में ज्रिंक नहीं पीती, तु काचर, मैं ज्रिंका तो या, दिका नहीं पीतों ता की पीतों ता तूगा चाहाा? Mmm, I missed you कैसी रही तुमारी फ्लाइट? कोई, टेंशन? टेंशन? तेंशन? It's okay, तुमारे आदमी एरपोर्ट से ही सामान ले गए थे Good, really good Sikandar, जानते हो मैं हर बार तुमारे लिए सामान लाती हूँ मेरे साथ की सार ये होस्टस उस पूछती है, तुम किसके लिए इतनी शॉपिंग करती हो? फिर, तुमने क्या कहा? अपनी जिंदगी के लिए एक अजीब सा डर लगा रहता है पता नहीं क्यों? आखिर इन वैक्स में होता क्या है? महबबत का लशा, तुम नहीं समझोगी मैं नहीं जानते, मैं जो कर रही हूँ, वो सही है या गलत मगर जो भी कर रही हूँ, सिर्फ तुम्हारे प्यार की खातिर I love you I love you too Sir Yes Sir वनीचे ACP करन Okay तुम बेस्मेंट में से सामान क्लिया करो Right, Sir Oh my god, मैं कैसी लग रही हूँ, यो सिंक करन ने मुझे नोटिस किया बलत रॉबिश Excuse me Hi यादे आप मुझे मिले थे College में College में Terrace के उपर College में तुम आप मुझे पहचाना नहीं आप मुझे पहचाना नहीं पहचाना नहीं यादे उस दिन आप और मैं अपनी जान पर खेलकर मेरी जान बचाई मैं उसका शुक्रियादा नहीं एसान नहीं थैंक यू करना चाहती हूँ I'm Arjun Singh's papa No, Arjun Singh is my daughter No, no I'm Kajal I'm Arjun Singh's daughter Nice to meet you Nice to meet you Huh Drink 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 Oh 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 Please Papa Okay, bye. Thank you Same Oh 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 Gawa Saab ACP Karan Singh ने अचानक क्लब में धाड़ मार दी और हमारा 15 करोड का माल भी पकड़ा गया, sir हमारे छे आदमी में मारे गए, sir और में वड़ी मुश्कल से चांड़ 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 चांड मैं कम इन फादर येस कम इन प्लीज है सम डोनेशन फॉर दे किड्स ओ इतनी सारी रखम अब रही है मत मैं एसी पी करन सिंग हूँ यह नाम की रखम है जो हम पुलीस वालों को मुझरिमों को पकड़ने से मिलती है थैंक यू माई सण गाट का काम करने का तरीका भी बड़ा मिस्टीरियस है अब दिखो ना पच्छों के लिए किताबें खरीदने के लिए कुछ पैसे कम पड़ रहे थे वो तुमने पूरे कर दिये ओ अब बद्दे सान थैंक यू फादर गाट ब्लेस यू माई चाइल अब बद्दे अब बद्दे गाट ब्लेस यू थैंक यू सर् यह कवीर है अच्छली मैं नहीं जानता इसका बड़्डे क्या है दरसल छे साल पहले आज ही के दिन यह हमें एक गार्वेज बॉक्स में पड़ा हुआ मिला था और मैं इसे यहां ले आया यहां पर क्या हो सकता है यहां राइट संद्धी तेडी से क्या होना यार यहां पर टेडी घर में डड़ी काश वो आजाए मैं हो जाओंगी रेडी मेरा ही रो अगाड ना वाट अरे एसी नाचती रहेगी जिंदे की भरक वारी राजाएगी क्या प्रोब्लम है प्रोब्लम है प्रोब्लम है उपर प्रोब्लम है नीचे प्रोब्लम है इधर प्रोब्लम है इधर प्रोब्लम है तो मैं क्या कर सकता हूं प्लीज मेरी बहुत बड़ी प्रोब्लम है कितनी बड़ी मैंने तुमारी हाइट नहीं पूछी कि अपके भछो क Ur स्क्राइब मेंन चाहती हु, मैं आपको शादी साह घाती हु, मैं आपकी बचो कि माहए, आपको इमान इसका जिसका जिलाब कि इसका जिला उ hu कि अपको बिट काथ की चरवयर को अपरी हैं वर्मटंटयाक मा आ कशेडर क अलतावर थीफ परहुंOOD वेरी गुड प्रॉब्लम पर तुम कॉंसे थाने से हो थाना, I am from interpole, all pole khol, you know the problem, I know the problem, she is loving her, you are not loving her, this is not the problem, there are everywhere shopping centers, but no love center, we need love center, what do you think, love is altavaltuchit, love is very important thing, am I right, come on, say everybody with me, कहोना प्यार है, कहोना, बसकर अपना ड्रामा नहीं तो मारूँगा तरको, मुझे मार कर क्या मिलेगा, उसाका शिपिंग कॉर्परेशन के गुडाउन में इतना असला और बारुत पड़ा हुआ है, जरा से भी देर हो जाए, तो देश के हजारों मासुम जान से जाएंगी, उसाका शिपिंग कॉर्परेशन, बिटर डाउन करो, टैक्सी फिर मिलेगा, किसी न किसी वोर्ट पर, कोना प्यार है, तो देखो, बिना सर्च वारंट के हम अंदर नहीं जा सकते, अगर हम सर्च वारंट का इंतिसार करेंगे न, तो गडाउन में जो हत्यार पड़े हैं, वो पूरे देश में बढ़ जाएंगे और हजारों की हत्या हो जाएगी, वो बोड देख रहे हो, लिखा है प्राइवेट प्रपरटी, देखो, पुलिस को कानून का उलंगन नहीं करना चाहिए, घबराइए मत, आपको फांसी नहीं होगी, ना तो मैं खुद कानून तोड की बात कर रहे हैं, एक पुलीस मैन की जिंदगी की बात कीजिए, पुलीस वालों का काम सिर्फ ड्यूटी निभाना नहीं होता, ड्यूटी उनके लिए एक मिशन होती है, क्या होतली थी हमने पुलीस पोस जॉइन करने से पहले, लगता है वो सौगन आपने सिर्फ पड़ी कर जाएंगे, लेकिन मेरी एक शर्त है, जब तक मैं न कहूँ, कोई खुन खराबा नहीं होगा, जी, और तुम गोली नहीं चलाओगे, अर्जुन सेजी मैं आपकी बात समझ के हा, चलें कर बच्द Plug. कर दो कर दो चले मैं तकि का दॉँन खाहें उन हाँ, बाहीं हो... कि आएखगे है कि ए. क्या गो. झाल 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 आखिर क्या हजिल कर लिया हमने अब जब इंक्वारी शुरू होगी तो पता चलेगा ये गोडाउन किसी और के नाम है और वो चंद पैसों के लिए जेल जाने के लिए भी तैयार है इस शहर में अपराद की ऐसी घंवनी दुनिया बसी है जिसके उपर बहुत बड़ी हस्तियों का साया है हम चाहकर भी उनका कुछ नहीं बिगार सकते मैं कट्रोल रूमें फोन करके गुराउन सील करवा देता हू औरूमें हो छीकर वाँ प्रषाब कर लिए। हम चाहा कर भी उनका कुछ नहीं बिगाड सकते ना पर उनके दिल पर थोड़ी सी चोड़ तो पहुचा सकते हैं उस हराम खोर ने हमारे इतने गोदाम जला दिये करोनों का नुखसान कर दिया और आप किस बात के अंजार कर रहे हो भाई खेल को और मज़ेदार बनाने का शिकार का मजा तभी आता है जिब ऊचल से पकड़ में ना आए जिन्दगी में करण जैसा शिकार बड़ी मुश्किल से मिलता है उड़ने दो से जितना उच्छा उड़ेगा उतना उसे नीचे गिराने में मज़ा आएगा सिकंदर कहीं इतना उपर न उड़ जाए कि आपके हाथ से निकल जाए माँ से कोई उपर नहीं उड़ सकता सिकंदर बस तेंक यू माँ मैं मर कई क्या हुआ जी कुछ ने कुछ ने मैं जानती ती आज कुछ होगा सुभा सिना मेरी बायांग फड़क रही थी कुछ ने हलकी सी मोच आई है यू थैंक यू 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 कुछ नमस्ते जी यही करन सिंग अच्छा बेटे अंदर जाओ बारिश और थम्जा तब चले जाना ने अभी कम है बाद में तूफाना ये तो फिर जा नहीं पाएगा अभी नहीं पाएगा अभी नहीं आई बेटे अंदर आजाओ जल्दी मेरे दिल में आओ रहूली सो क्यूट मेचलो कप्रे बदलो तुमारे कप्रे भीग गया ना मैं सुकातर प्रेस कर वालेती हूँ चेंज में कहां वहां है बातर अब अब किसा अब तरह दो यूट आए है है कि यूट प्रूद अब आचेंट के आजगे को आए अगे क्या जरूरती तो फिर क्या मैं उसे अपनी साड़ी दे देती आप भी ना आए वई यह दिने से काट हुए क्यों है पाप आपने रिटार्मेंट के दिन रोज गिन-गिन की काटते हैं वह बारिश थम गई है तुम्हें देर हो रही होगी तड़की की खुश्बू आ रही है MICHAEL काना लग गया चलो डो रोकोगी तो फिर बारा शुरूना हो जाए अरे पहली बार हमारे घर आ है बिना खा जाने मैं शचे Г आहे तो तो अदुम चाहि cave-to यह आपने ध़ी बढ़े तू नहीं बनाया है जिसे खाना तूने ही बनाया हूँ तो क्या हुआ बनाया नहीं स्वाफ्टो कर रही हुआ तैसे मेरी मम मा बहुत अच्छा खाना बनाती है कृ tasting हाथ अब शकन होता है तुमने पनीज़ लिया याई है क्या हूं लगते हैं के गले में खाना फाउन आप पाणध बिलीजीए ना हा पाणब पिलेसे हैं अब कुछ लेती है जो फापा पैटे अगर मैंने सब खालिया ना तो मुझे यही सोना बड़ेगा आपके लिए गेस्ट्रों में बिस्ते लगवा दो अब भी जरा आम मेठा कीजिये न अपना राहूल है अच्छा मैं जाता हो जाता हूं नहीं फिर आता हो कहते और आते रहें न हाँ जी रहो आप बाए राहूल बाए बड़ी अब ऐसे नहीं हो सकता कि आप पापा को रोज चोड़ना हो सकता है पर तुम्हारे पापा की सिर्फ दो ही टांगे है ना हर रोज तो नहीं तोड़ सकते हैं हाँ हाँ क्या हुआ क्या हाँ वे बज़ कि अपर के अपरी नाय सा डाय और भूंज किवरों? ठोजजब दोजब कहा है? कि अज़ दोजब दोजब के पाल दोजब कहाल यहाँ जड़ाँ राफ अ का लाफसाव पो सिक अग poczण अलवाया जगाँ नगे लू अगाँ जड़ाया बाफसावाँ जग जड़ा एड़ा कप अलावाँ यह जड़ा जड़ाँ जड़ाई आर उड़ाँ येघर रखोलि वुट याँ धार, ये ङुट है अट बड़ खूगए ही याँ औराइफ करेंगा अट वाइ अँड़ अँड़ राव अँड़ी यह चक्रशल सबस्दर और प्रुणी कर वो कर अब झाल सक वा विर्टेश उर्टेश और इस आर दो प्रफेश ैर्टेश प्रफेश स्बर्टेश कर डहा हुआ हाँ करन्ट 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 साब जी जब तक होश नहीं आ जाता, मैं कुछ नहीं कह सकता कि टॉक्टर साब मेरे करन को बचा लिजे टॉक्टर कर अधा गौर कर उसर रखो तुम्हार साथ बुरा नहीं करेगा सब ठीक हो जाएगा करन से का कुछ पता चला कुछ पता नहीं चला कुलिस चारों दोन रहे है जैसे कुछ मैसेज मेलेगा मैं आपको पूर किंचे और काचल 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 करन करन तुम ठीक होगे ना आप सो हैपी थैंक गोड मुझे लगा था कि नहीं है करन अगर तुम्हें कुछ हो जाता ना तो मैं भी अपनी जाएप आप करिसे में अरे सेम है अरे तो इनी की दूआओं का फ्लेम है जो मिल गया तजको विद्दी करने अफ्रेम है जल्दी से आई लव यू बोल दालो यहीं तो करक्टेम है कि अलव यू अब यू ओ साथ सुर वाड़ी आगया उतर के सचुर का आश्रवाद लिए अरे तुम्हारे प्यार में सचुर का का सूर समझे क्या हुजूर तो हुजूर ऑकए बाए ऑकए बेबढ़े अपनी गर्फेंट फ्रेंट को घर चोड़ने याता तो क्या ऊके बाए बोलता है तो फिर है तुमने कभी इंगलिश बीक्चर नहीं देखी है प्ली फिजूर तुम भी क्या मानुस है कि बोलती कुछ है तुम करता कुछ है अरे दिल का सवधा है कर डालने का मैंने तुम माउथ के साथ सवधा किया थे बच कैसा गया साला लगता अच्छे नसल का शिकार बड़ा मसा का खेलने का आप बहुत खतरनाक खेल खेल रहो भाई चोटे खतरनाक उसके लिए है अपने लिए नहीं मुझे इस खेल का अंजाम मालूम है खबरदार आएंगा करन से मिली तो आखिर मेरा कुसूर ही कह पापा आई लब हैं फ्या आप बिना आयवई अकर क्या बुराई है करन में तुम समझती हो मैं काजल का तुष्मन हूँ पर करन तो अच्छा लड़का है करन से काजल की शादि करन से इसकी शादी खुदकुशी होगी वह पुलिस वाला है काजल पहरी लड़की नहीं होगी जो एक लिस वाले से मघं जिती जागती मौत हैं जिसे अपनी जिंदगी कि कोई परवा में वह गजल की जिंदगी की परवा करेगा मैं जीते ची अपनी बेटी को आग में नहीं छोग सकता है परस तो आप अपने डर के लिए काजल की खुशी चींग लेना चाते हैं रुकमनी तुम समझती क्यों नहीं तुम चाहती हो मैं अपनी बेटी को विद्वा होने का अशीरवाद देकर डोली में बिठाओं नहीं किसी कीमत पर नहीं मारसीता कि कबिर तुम क कि भी थे तुम भाजियो की तरह तुम भी मार सकते Hm नहीं बाहा, मैं किक नहीं मार सता बेडये तुम्हें किक मार नहीं होगे नुँ भाया, I can't देखो, अगर तुम किक नहीं मारोगे ना तुम्हें तुम्हें चोटी नहीं दोंगा No bhaia, I can't You have to kick Kabir I can't bhaia, I can't You have to kick No bhaia, I can't चलो come on kick No You have to trick लो भाईया, आई कांट, तुम यहां? जी हाँ, मैं जानती हो तुम हर संडे को आश्रम की बच्चों के साथ खेलने आते हो करेन एक बात कुछू, तुम ने उस बच्चे को किक मारने के लिए ते जबरदस्ति क्यों की? उसका होसला बढ़ाने के लिए उसकी जिन्दगी में जब भी उसका होसला पस्त होगा, उसे यह किक याद आएगी, उसे याद आजाएगा कि वो सब कुछ कर सकता है, एक अपाहिज नहीं है, मेरी तरह मतलब? जिस दिन मेरे माता-पिता मुझे छोड़ के चले गए, मेरे जीने का होसला तूट गया, एक अपाहिज की तरह मेरे पापा एक पुलीस ओफिसर थे, उनका सबना था कि मैं एक एथलीप बनो, जब मैं गोल्ड मेडल जीत कर लाया, वो देखने के लिए जिन्दा नहीं थे, मेरे माता-पिता को किसी मुझरिम ने माँ डाला था, मैंने पुलीस फोस जॉइन किया उस हत्यारे की तलाश मे जो नफरत मेरे दिल में मुझरिमों के लिए है, वो मेरे माता-पिता के प्यार से चन्मी है, तुम्हे पता है करन, पापा को बिलकुल अच्छा नहीं लगता जब मैं तुमसे मिलती हूं, वो चाहते है मैं तुमसे दूर रहूं, लेकिन I don't care, वो ठीकी तो कहते हैं, तुम मेरे साइस से भी तूर रहना चाहिए, एक्स्क्यूज मी, तुम हो किसकी साइट पे, मेरी या पापा की, आप कुछ बोलते क्यों नहीं हो, आचा कुछ मत बोले, I love you बोलते है, सेम है, I love you भी नहीं बोल सकते, बुद्धु नहीं के, ये पुलिस टेशन है के रेलवे स्टे लिचे, पाला, पोसा, और आकिता भागे इसके साइट, चुब बैट, सलाम साब, क्या चाहर जा इस पर, किटनेपिंग साब की लड़की है ना, उसको बगा कर ले जा रहा था, किटनेपिंग, ये तो लड़की को अगवा करने का केस है, और तुम इसे ऐसे ले जा रहे थे जैसे दुले को शादी के मंडप में ले जाते हैं, इसे तो हकड़ी पेडियां डाल कर, ढंडे मार कर, घसीटते हुए लेकर जाना चाहिए, तब इसे पता चलेगा किटनेपिंग क्या होती है, मैंने कोई जर्म नहीं किया सर, मैं उससे प्यार करता हूँ, और अपना घर ब अपनी ड्यूटी कर रहा हूँ, आप मेरा गुसस लड़के पो उतार रहे हैं, वाई, टेल मी वाई, हाँ, आपने केस देखा ना, आपको अची तरे से मालूम है कि यह लड़का बेकुसूर है, तो फिर आप अपना गुसा मुझपर उतारिये ने मुझपर, हिट मी, इसे म सर, हम दोनों अपस में शादी करना चाहते हैं, और में बालिक हो, सर, अगर आप बालिक हैं, तो आपको शादी करने से कोई नहीं रोख सकता, ना तुम्हारे माबाग, ना कानूम, येस, ओके, don't worry, I will be there, येस, ओके, फाइन, सर, ओके, इंस्पेक्टर, तुमने उस आदमें को बिना चेक हैं, क्यों जाने तिया, सर, आप इने नहीं जानते, ये हमारे शेयर के जाने माने बिजनेसमेन, विस्टर सिकंदर है, ये तो सीम साब के पाटी के, खास मेहमान है, इनकी सिक्योर्डी चेक करना तो तोहीन होगी, सर, आच्छा, तो ऐसे खास मेहमान से जान पे जान करने ही पड़ेगी, हलो, हैव भी मैट बिफोर, क्या पैले हमिल चुके हैं, जो एक बर मुझे मिलता है, है, वो कभी भूलता नहीं, आप जैसे इतने लोग मुझे मिलते हैं, कि सब को याद रखना में जरूरी नहीं समझता, हाई, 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 आप जैसे लोग दुआ करते हैं, कि मुझ से कभी मुलाकात ना हो, अपनी सेहत का ख्याल रखें, मिस्टर, इस शहर की आभू हवा, आप जैसे लोगों के लिए ठीक नहीं है, मैं अपनी सेहत की गुलियां अपने साथ रखता हूँ, पर कि इतना है कि वो मुझे नहीं, दूसरों को खाने पड़ती हैं, इनी प्रोब्लम सिकंदर, भीतर आपका इंतजार हो रहा है, ओफिसर, टेक और पोजिशन, ओके सेम साब, आप चलिए मैं अभी आया, ओके, ठीक है, तुम्हें मेरी ताकत का अंदाजा तो लग गया होगा, ये तमाम पावर वाले लोग मेरे साथ हैं, सिकंदर, जिस दिन मेरा हाथ तुझ पे पड़ गया, तब ये तमाम पावर वाले लोग भी तुझे पचा नहीं पाएंगे, तुम मुझे छू भी नहीं सकते, यू कान टच मे, मैं तुझे छूने नहीं, मिठी में मिलाने आया हूँ, जमीन के दो गज नीचे रहने वाले किडों से मेरा वादा है, कि मैं कावा फिरोजी और सिकंदर को बहुत जलतन की खुराक बनाओगा, अच्छा सपना है, देखते रहो, मैं सपने नहीं देखता, खुद एक बुरा सपना हूँ, हालो, काजल मैं नीशा बोल रही हूँ, क्या बात है, बड़ी घबरायवी से लग रही है, मुझे तेरी मदद की जरुवत है, क्या हुआ, मैं जीना चाहती हूँ, काजल, मैं मरने नहीं चाहती, क्या पागलो जैसी बाते कर रही है, मुझे डर लग रहा है काजल, कहीं कुछ होना जाए एक खबराने की कोई बात नहीं है हिमत से काम ले यार मैं अभी तेरे घर आती हूं, फिर हम दोनों पापा के पास जाएंगे यूनो ना, पापा इस इन पुलीस कोई ना कोई रास्ता वा निकाल ही लेंगे थैंक यू काजल, थैंक यू है चुप, यू इडिएट, जिस वेट मैं आती हूं हाई हनी, कहीं जारी हो क्या लीव मी, जिस लीव मे अलोन आई कांट लिव विदाव यू हनी आई लव यू, रेली लव यू हनी, आई लव यू बर्षिट, तुम मुझ से प्यार नी करते हैं बल्कि सिर्फ एक चीज की तरह इस्तमाल कर रहो वाट इस? सिर्फ एक चीज वाट दीव में बाइस्तेमाल करता रहा हो कमान हनी, लेट से फ़र दॉन ड़ज मी, दॉन मैंने सुचा था, शायद मेरा प्यार तुम्हें बदल देगा शायद मेरे लिए तुम अपने रास्ते बदल दोगे प्यार व्यार, आई डोंट बलीव न अल दिस, जस्ट, जस्ट फॉर्गे तुम भूल गए ना मैं तुम्हारे बच्चे की माँ बनने वाली हूँ, अरे, अभी तक उस गंदगी को तुमने गिरवाया नहीं, ओके, हम आज ही तुम्हारे आवशन करवाया देजाए नहीं, यह मेरे लिए गंदगी नहीं है, तुम मुझसे प्यार करते हो ना, मेरे लिए ना सही, इस बच्चे के लिए मुझसे शादी कर लो अगर इसी तरह में हर उस रड़की से शादी करने लगा जो मेरे बच्चे की माँ बनने वाली है तो इस शहर के ना जाने कितने ना जा इस बच्चो का बाप बनना पड़ेगा मुझे जी अच्चो मेरे राज्टे से वर्ना यू बलड़ी इच्च बोल क्या खर लेकी वर्ना बोल बोल मैं चिक चिक कि तुम्हारे बारे में सारी दुनिया को पता दूगी क्या सिकंदर की दुनिया वन बे स्ट्रीट है इसमें लड़किया तो सकती है लेकिन वापस जा नहीं सकती है कहां जाना है तुम्हें हम बेज़ेंगे पाइला थाना बहुत जल्दी तीना जाने की मना किया था कि कहीं नहीं जाने का स्ट्री कराए़के दीना थेख़के थे तीना थाड़के थे थाड़के थे वाब़के थेख़के का तीना था ताने की का पुरा वजाए तर लाश को पोस्टमॉर्टम के लिए ले जो तर नीचे एंबलेंस आगई है इंस्पेक्टर कदम को चार्ज दे दू ओके सर पापा निशा गबराओ नहीं बेटे जो कुछ तुम्हें याद है इत्मिनान से बताओ एक्स्क्यूज मी सर लाश के पासे हमें ड्रक्स की सिरिंज मिली है जय दुरुल मुस क्या है इसे फरेंसितर इक्सपट के पास बेज्वाद नापर निशा नहीं लेती थि को सकता है तुमारे सामने नहीं लेती हो जानिज मुझे पत था यज पर जा differentiël की अगर श्रूद पडुदDAY मैं तुमें पुलवा लूँगा कि मैं यहां की कारवाई खत्म करके फिर आता हूं तुम ठीक एड़ी हो काजल निशा ने ड्रग्स खुद नहीं लिये क्योंकि सुरिंज का निशान उसके गले पे था काजल जब तुमने उसे फोन पर बात की तो उसने कुछ तो कहा होगा कि वह बहुत डरी हुई थी उसने मुझे जल्दी आने को कहा लेकिन मैं उसे कोई खत्रा था किससे कोई नाम कोई पहचान मुझे नहीं पता काजल लेको तुम यह कही बार आचकी लिए इसलिए गौर से सोचो तुमने कुछ ऐसी कुछ अजीब सी चीज देखियो जिससे तु मैं जा रही थी लेकिन मुझे इसका मतलब तुमने कातल को देखा है नहीं मैं इतनी जल्दी में थी कि ठीक से उसका चेहरा नहीं देख पाई तो उसने भी तुम्हारा चेहरा नहीं देखा होगा पता नहीं तुम इस केस की चश्मदीद गवा बनोगी नहीं लेकिन मैं उस कतलो के वोगे देखा है इसने कतल नहीं देखा लेकिन क्तल को लिफ से निकलते हुए ज़रूर देख देख हैं इसंसे बात करवूं ़किका निकलता हुए देखा हैं तो फिर यह जशमदीद गवाह कैसे बन गया इस नहीं इसे जूठी खबर मीडिया में फ़लाकर के पुलिस को चशमदीद गवा मिल गया, क्या हासल कर लोगे तुम? मेरा ख़याल है मुंबई की पुलिस ने भी वही किताब पड़ी है, जो साधी पुलिस ने पड़ी है, आप खुद सोच लीजिए. ओ, तो तुम मेरी बेटी को बली का बक्रा बनाना चाहते हो, ताके खबर पढ़के कातिल इसके पीछे लग जाए और तुम उसे पकड़ लो, इसका मतलब है हम दोनों ने एक ही किताब पड़ी है, नहीं, इसका मतलब ये है कि तुम पागल हो गए हो, मेरे परिवार की जिंद क्या, निशा का मुडर हुआ था? हाँ, उसे रखका ओवर्डोस खुद नहीं लिया था, कोई और था जिसने उसके गर्दन पर सुई लगा कर उसे ओवर्डोस दिया, जाहरा कि ये वही शक्स है जिसके बच्चे की वह महा बनने वाली थी, ओ माई गाड, निशा प्रेगनन थी, हाँ, पोस्मॉर्ण की रिपोर्ट से जाहर है केशी उस पर ने, मैं जीना चाहती हूं काजर, मैं मरने नहीं चाहती, इसलिए उसने मुझे फोन करके अपनी मदद के लिए बिलाया था, उसे अपनी जान का खत्रा था, अब उसे किसी की मदद की जरूरत नहीं, उसका खुनी आज भी आजाद घुम रहा है, शायद फिर किसी निशा को अपनी हवस का शिकार बनाने की तयारी कर रहा होगा, नहीं करन, मैं गवाही देने के लिए तयार हूँ, जिस तरह जैसे भी तुम का हो, मगर तुम्हारे पापा तुम्हें गवाही नहीं बनने देगे, मै जिन शादी के बाद, शादी के बाद उस पर उसके पती का होता है, करन मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ, और तुम्हारी इस लड़ाई का हिस्सा बनना चाहती हूँ, और वैसे भी मैं बालिक हूँ, ओल एनफ तुम्हारे मुझ से पूछ कर तुदेखों, बस तुम ए अगर आप इस शादी में नहीं जाएंगे तो कन्यादान कौन करेगा, मुझे अफसोस है, रुक्मनी, कि तुम भी काजल के इस बच्पने में उसका साथ देना चाहती हो, और चाहती हो कि मैं भी वहां खड़ा रहूं, जब वो अगनी के सामने साथ फेरे ले, ये जानते हो जिन्देगी की सबसे बड़ी खुशी हासिल कर रही होगी, नहीं, ये शुरुवात है एक अंत की, और मैं इस बरबादी का कवा नहीं बनना चाहता हूँ, अगर ये शादी होगी, तो मेरे बिना होगी, काशली मेरा घर है लेकिन आज से तुमारा नहीं हमारा करन मैं नहीं सपने में नहीं सोचा था ये सब कुछ इतना आचानक हो जाएगा, करन हमारी शादी हो गई है, हमारी शादी हो गई है, आप सो तुरूल, अच्छा एक बात बताओ, मैं बिलकुल वैसे बीवी हूँ जैसा तुमने सोचा था या उससे बहतर, बहतर ना सेम है, सेम है, मेरी जैसे और कोई दूसरी नहीं हो सकती करन, मजाक में भी मत कहना, मैं जिन्दगी में सब कुछ बाढ़ सकती हूँ, पर तुमने ही, तुम सिर्फ मेरे हो, सिर्फ मेरे, क्या देख रहे हैं यहाँ देखें भी तो क्या देखें तुमारे सिवा यह क्या क्वरोंगार देखें यह क्या है यह क्या क्या हम्टर ड्रड़ करन के लिए वस्लीच गता है क्या क्या है, यह क्या है, तुर्श्ञा था मैंने क्या है है गहरे Кर्दी तो किरी किया गॉज़गरे उच चश्मतीत गवा को जिंदा चोड़ाया? और गवा भी कौन? एक पुलिस आफसर की बेटी और दूसरी पुलिस आफसर की बीवी? तू तू भाई की सुंता कहा है यार? गलती हो गई भाई लेकिन मेरी गलती है, मैं ही ठीक करूँगा तू क्या ठीक करेगा… तू क्या ठीक करेगा… यह कोई खानित का सवाल नेज़ी तू रवर लेके उसे साफ करदेगा यह खूण के दाग है छूटे ऐorter है यह खूण के दाग है जोडे उख अग्ये थीक करदेगा झर्वाण कोila अईखे जर सका मुंगहे हैं इगा। थे अजी है रेरी अप्ट्रे आ कर दो कर दिन काजल, तुम यहीं रुखना, यहासे हैं लामा, यहलो काजल, यहासे हैं लामist मो कर दो दो बढ़ अबूर कर दो सादा बढ़ल दो कर दो कर दो कर दो मैं ने कहा ता में बुरा सपना हूँ कहा तरह बात गंदार खाँग। नमस्कार काँ बनेगा रोड़ पती? अमेन करोड़ पती में आपका सगत है आप और आम खेलेंगे काँ बनेगा करोड़ पती? येए! तरहला सवाल राम कहां पसेथ? यह अमेरिका बी जपान सी भारत और डी रोम जवाब घलत है राम रोम में बसे थे आप लोग ने गाना ने सुना पेरे रोम रोम में बसने वाले राम नाय बच्चों आप लोग बिलकुल सही थे राम भारत में बदे थे और आप लोग को एक एक पेप्सी दिया जा रहा है अगला सवाल गाड़ी का एक टायर पंचरोने के बावजूद भी दिल्ले से आगरा तक डांस्ताप गाड़ी पहुंची आपको यह बताना है कि गाड़ी का कौन सा टायर पंचर था यह आगी का लेफ टायर बी आगी का रा अब भी आपके पास तीन राइफ लाइने हैं अब यूज कर सकते हैं का अब आप असी हजार जीत रहे थी अब आप एक लाग साथ दा रुपए जीत रहे हैं वेलको सभी जवाब डिक्की में का अटायर आप लोग अगला सवाल एक शिकारी ने एक शेर का एक गोली से पंजा और सर गायल कर दिया कि आपको बताना होगा कि ए क्या शेर भाग रहा था बी शेर सो रहा था सी शेर नाच रहा था या डी शेर खुझा रहा था शेर भाग रहा था काम्प्यूटर जी लोग कर दिया जाए शेर भाग रहा था ये खलत जवाब है शेर खुझा रहा था उस्टा गोली रदी पंजे पे और सर पे भैडला भैडला अगला सवाल है रावन की लंका किसने ढ़ाई आप्शन्स हैं करन भया ने आप्शन दिने से पहले बोल दिये वेरी इंटलिजेंट बोई कोई लाइपलान ने यूस करोड़े कोई लाइपलान नी बचिये रावन की है आई शुर शौर ओंड़ेंट कांफिदेंट लॉकर दिये जाए उमन को अल्ड़ेडी लॉकर दे करन दिया ने अंकल आज नहीं कहोगे अभी मेट पिफो आज तुम मेरे खास महमान हो कहां गये तुम्हारे पावर वाले आदमे कोई तुझे बचाने नहीं आए तुझे और तेरे भाई को भांसी के तकते तक पहँचाने के लिए मेरे पास काफी सबूत है कहां छुपा है तेरा भाई I hate your face और से देख लिए इस जहरे को तरी आखरी सास तक ये जहरत तरी आँखों के सामडे होगा की तरी आए कशी सामडे अज़िए कौट अब श्रीजाने के लिए तयार करो अब अब इसी पी करनसीग ने मुझसे जूटे बयानों पर दस्कत कराने की जबरदस्ती कोशिश की अब इस्टोट अब दस्टाए और जम मैंने दस्टकत करने से इंकार कर दिया, तो इसने बार-बार के मेरी यहालत कर दी, मिलाग। He is, he is framing me in a fake case. I don't know, मिलाग। मेरे मुवक्किल की हालत और ब्यान से साफ जाहिर होता है, कि मेरे मुवक्किल पर पुलिस का सड़ी में जो जुल्म हुआ है, उसके जिम्मेवार है, A.C.P. करन सिंग। A.C.P. करन सिंग क्या यह सच है कि आपने मुल्जिम सिकंदर को बेरहमी से मारा? No, Your Honor, यह बात सच नहीं है, क्योंकि अगर मैं इस पर हाथ उठाता, तो यह साल में नहीं होता क्योंकि मैं मारता, तो यह मर जाता You want to kill me? Your Honor, Your Honor he wants to kill me. See, see, he wants to kill me. Come on! Come on! Come on, kill me! I said kill me! He wants to kill me! Come on! Come on, kill me! I say kill me! Kill me! I want to die! Kill me! Kill me! Hold! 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 I want to die! I want to die! Oh my God! Milad, police custody में मुझे मेरे मौक्किल की जान खत्रे में नजर आती है You are to kill me! Permission granted! There. The The थ्वाल, दो overly प्रुफ और सहांसे को भो Tapas यहांसे प्रामuję मोखाँ कर ठूँ सिर्धा लिए धार, बामर अपता हमें ले राओ, वे बार опыт भूज को बाल, भूल, भूम अट़े उनका बार, भोजा चार इल Сबस भी लिट जolit वाढवावावत अधुए वहुए सार धशद स्तर फिल कर दोburyते हैं पात है, कि फिर दाने पर क 200 वी खिरे पारक है। मेड़ा कि अटाने कि अथा मा फ्रावाल अट्य जड कि पूला फिरे डि Gregory हम धाने कि अन्या जहा है। वाल एक अन्या भउे कि शीजा है, वालकि जए फिरे बॉह है। झालो अज़ी होता है, एगो दुछ दुछप पाइप वाइप दॉप पाईप दुछपक। कर दो कर दो दो कर दो मया मयाशे कर दो आए पढ़ बाडन रहे हैं आए झाय चूराप राडन अए खर लुट आएPartवाोओ। गयोल अयोल हसे वहे Charlot उपना टुछ अबास बीजे उबास मुपकन मैं कहता हूँ अपने आप पर काबू रखो गर्जो यह साल कि आप क६ आ कि आज की ताज़ा खबर गावा फिरोजी पकड़ा गया आज की ताज़ा खबर मुझे यह बताते हुए फक्र होburgh कि जिस मखस्च यह जिस मिशिंड कि लिए मैंने पंजार पूलिस से ACP करन सिंग को बागा था वो पूरा हुआ गावा फिरोजी को पकड़ कर करन सिंग ने जिस बहदूरी का परिचे दिया है उससे खुश हो कर सरकार ने उसे प्रमोट करके इस शहर का DCP बना दिया है पलिस महकमे के लिए ये गर्व की बात है DCP करन सिंग स्टेज पर आकर नामानपत्र हासल करें हमारे देश को ऐसे ही बहादूर अफसरों की ज़रूरत है वेल ड़न करन सिंग वेल ड़न दामाद की तरह के मुबारक और जूंचिंग जी मैं चाहूंगा कि DCP करन सिंग दो शब्द हमारे अफसरों के प्लीज एक आफसर का काम बोलना चाहिए जुबान नहीं जै हिंद्ध जै हिंद्ध तुने बहुत बड़ी भूल की है जिसका अफसरों करने के लिए तु जिन्दा नहीं रहेगा अफसरों तो मुझे रहे कावा मगर इस बात का के मैं तुझे तेरे भाई के साथ खतम नहीं कर सका मेरा भाई मेरा बच्चा था कट ने उस मासूम को बार ड़ा उस मासूम को वहतले मासूम तो ठ्all हूं जी मॉट आए चाले उसली framework मासूम था अरे मासूम तो वूव對 नहीं के ड्रग्स ऑर हत्यार क्या होते हैं जानता तुन्हें कित्त bastalia कीaches लि쉬 कि तेरे फ्लाए हुए ड्रक्स का असर तिरी मौत के बाख भी चलता रहेगा मेरी मौत को तेरी मौत दिखने का इंतजार है तुछ मैं अर्पनी मौत को नाउमीद नहीं कर सकता तुछ में और तेरी मौत के बीच सर्फ इंसलाकों का फासला है शुक्र कर इस कानून का जिसने तुझे अभी तक सिंदा रखा है वाके तुझ में और तेरी मौत में भी इनी सलाखों का फासला है और बहुत जड़ मैं ये फासला खत्म कर दूगा ना भी तेरे सर को इस धर जो खार दूगा ये तेरा सना चब लाकभी अभ्裡 पुरा निंगा सलेई! फुझे आ भारें हम जेई! उसी त diffआ महीं पुझे आ भारा सालाए! जो इस तना तोने मेरे भाइ को माना! मेर भाइ को माना सले! एट आ पराई नंवी एगाता आ पिलिए एकल को मेले! आरक्टेर भी मारूंगा आप आप भागा दो एक अ को बहुते गोराई आप अ अ कि अ कि अ ऑफिजर कावा को पुली सिक्योरिटी में रखना सेव नहीं है उसे फॉरन सेंटरल जेल की टाइट सिक्योरिटी में शिफ्ट करो सेर जाण झाल. झाल झाल क्या है आपका इस मुल्च से निकलने का अन्जाम हो गया है यह आपका जाली पासपोर्ट और एटिके तेरे भी पासपोर्ट की तैयारी हो गई ऀएए, ऑपका उड़ा दो ऑशोर्ट माओ की गावा फिरोजी दुनिया के लिए मर गया है लेकिन सिकंदर का बाहिष जिंदा है चलो आजा एक मिनिट सर गावा फिरोजी सर चेहरा और जिस्न बुरी तर से जल चुका है इट वसे मेजर आक्सिजेंट ठीक इसको पोस्माटम करा और रिपोर्ट मुझे जल्दी से प्रिज़ा लेजाओ चलो अच्छा ही हुआ गावा के साथ इस शहर से खून खराबा और ड्रक्स की गंदगी भी खत्म हो गई सर हमने गावा फिरोजी की सारी प्रॉपरटी सीज कर ली है पर उसकी ड्रग प्रोसेसिंग वाली फैक्ट्री का भी तक पता नहीं चला जब रावनीमर गए तो यसकी लंका कब तक बचेगी पुलिस की फाइलों में गावा का नाम एक भुलीवी कहानी बन आप सोच कहा रहा है गवा साब उतार देजीं उसके सीने में गोलियां उसके सीने में गोलियां उताना मेरा इंतकाम नहीं उसे एतनी आसान माउट देना तो उस पर रहम करने के बराबर है उस हराम खोर को मैं सीम बाउत हूंगा कि मेरे सिकंदर के रूप को चैन मिले, सकून मिले क्यों रहे, बहुत चल्दी छोड़े गया तुम जे देख, देख, कैसे तड़ता तेरा भाय केला तेरे बिना ऐसा तड़ता, कि मौत की भीग मांगेंगा वो तब जाके खैराद में मौत दुम्रा मैं उसे उसके बाद ही अपनी शकल देगा खौंगा मैं तुझे केला आदमी अपने काविलत के भूते पर क्या कर सकता है यह DCP करन सहीं ने करके बताया इन्होंने मुंबे शहर से सारे जुर्म और आतंगवाद का सफाया किया है अब मैं मुख्य हतिती मानिनिया मेर साफ से गुजारी चरूंगा कि वे DCP करन सेंको आटेंडिंग शितिजन आवार से स्मानिक यह थिए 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 अफ ङाल पूम जाल ऑज अबूम है खाओ आप का व सकता हॉँआ हॉँआ आप राव बाल कबिर ये तुम्हारे करन काश तुम्हारी तरह कुछ और लोग भी होते जिन्हें इतना भी आद रहता है कि यह गहरत-मंद यतीम किस हाल में जीते हैं इन बच्चों के रहने के रूम्स उनके स्कूल का फरनीचर उनकी छोटी छोटी बेसिक नीड्स भी हम पूरी नहीं कर बा होगे तो वह जरूर इन बच्चों के लिए कुछ न कुछ करेंगे यह राइट काजल हम एक फांड्रेजिंग फंक्शन और्गनाइज कर सकते हैं फादर आफ इक्रमत कीजिए आखिर हमारे देश का भवेश्य इन बच्चों के हातों में तो है काड़ प्लेसी माइसर बिले यह ज़ी एक को चुना है मैं यह ज़ी एफ्रेंड्स रिमेंबर गाद अल्वेस हेल्प थी बच्चों के लिए तीन लाग बच्ची हजार रुपए खर्था कर बाए तक रिडित गोस्तु यू करन बाया इकोड बैग देकर गया है अच्छा है अच्छा है अच्छा है इसमें तो किसी का नाम पता भी नहीं लगता कोई गुब दान देकर गया है कौन हो सकता है जो आश्रम के बच्छों को इतने लाग रुपए दान कर दे इससे तो हमारी सारी प्रोब्लम सौल फादर कब हो आई है I think in the midnight between 12 31 सुबह जब सिस्टर त्रेजा ने दर्वाजा खोला तुन्हों ने फादर जोजफ को हैंग पाया I think is a case of suicide पारे उस महरम के लिए ले जाओ एक्स्क्यूज मी डिसीपी करन सिंग येस धनन जय कदम फ्रॉम सीवी आई हमें फादर जोजफ का एक सुसाइट नोट मिला जिसके सिल्सलों आपसे बात करनी है आप हमारे साथ चलिए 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 करन सिंग पर अनाथाले के फंड का गबन करने वहां के बच्चों को विदेशों में बेचने और साथ में ड्रग्स का व्यापार करने का आरोब लगाया गया है करन मैं अपनी जिंदगी से तंग आ चुका हूं आज तक मैं अनाथाले को मिलने वाले दान की रकम को गबन करने में और अनाथाले के बच्चों को विदेशों में बेचने में तुमारा साथ देने का पाप करता रहा मगर अब जो तुम मुझे करने पे मजबूर कर रहे हो मेरा जमीर बरदाश नहीं कर सकता इसलिए मैं आत्मात्या करके अपने पापों का प्राश्चित करना चाहता हूं यह सब जूट है जूट है फादर ऐसे लिखी नहीं सकते आपके कहने का मतलब है यह सुसाइट नोट जूटा है और इस पर फादर के जो दस्थकत हैं क्या जूटे हैं जब यह चिठी ही जूटी है फिर यह जोसफ से आपका क्या रिष्टा था इंसानियत का हमारा मतलब आप दोनों क्या बिजनेस करते थे वो कोई बिजनेस नहीं था थाले के लिए कोई 50 लाग का गुपदान कर गया जिसका आप और फादर के सिवा किसी को पता ही था गुपदान लेना और देना कोई जुर्म नहीं है आपके बैंक एकाउंट में जो 25 लाग रुपिया जमा हुआ क्या ये भी गुपदान था इसके बारे में मुझे कुछ मालूम नहीं कि गुपदान है या कुछ और मिस्टर कर देंगे आप वहां गंद की ढून रहे ह दूए मिस्टर करन ये जूट है कोई मुझे फसाना चाहता है तुमारा कोई दुश्मन पता नहीं है तो फिर वो कौन है जो आपको फसाना चाहता है अगर मुझे पता होता तो नव अलो ज़रा डी सीपी साप को फोन देना प्लीज सॉरी माड़म फोन अंदर नहीं दे सकत क्यों नहीं दे सकते सीपीय वाले साप के इंक्वाईरी करें सीपीय वाले साप की इंक्वाईरी करें अच्छा जब वो बहार आये तो उनसे कहना घर पर फोन अगे ओके मैंडों अरे नाइट को क्यों गया है प्राइट को अरे ने तो कोई फोन नहीं किया और एलाकी का लाइट जिया हुआ है मुझे आपका लाइट मिटर शेक करना है आई प्लीज कमे अ लाइट कमीटर उधर है लेफ्ट में जी और मिन का है उधर लाइट काचल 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 लाइट क्या हुआ पता ने मेरा सर बहुत दुख रहा है बहुत भारी हो रहा है तब यह तो ठीक है न है इतना अधेरा क्यों कर रखा था गर में लाइट चली गई थी वह बी एस वाला यह था उसके बाद मालम नहीं कुछ याद नहीं आ रहा है करेम ने तुम्हारे ओफिस में फोन क किस बात की इंक्वाईरी अरे पता होता तो पताता ना इंक्वाईरी क्या पता मुझे किस बात की चल रही है कुछ समझ में नहीं आ रहा कावाई करें करें कि छिए लिए जिन्दकी और माद का फैसला तो होता ही रहेगा तो मुझे ये देखना आए कि तेरे हाथों में अब भी ताकत है ये नहीं कि अगर तुने मुझे हरा दिया तो मैं तुझी यहां से जाने हैं तो हाथ से लड़ेगा या एक से देख देख स्पेरेट मेरे सिकंदर को मारके और मुझे पकड़कर तुने बहुत शारत और नाम असल किया है हम एसी पी से डी सी पी तेरा करियर आस्मान को चूता रहा और साही की तरह मैं हमेशा तेरे पीछ रहा है लेकर आज बड़ा मजा रहा है क्योंकि तु मेरे सामने है तु हर गया कावर कि मैं अब जान बहुत है कामान अभी जान बहुत है अभी तो तेरी परेशानी शुरू भी है हलो ममा कल वो बिना बताए घर से चले गए थे अभी तक ना कोई फोन आया ना कोई ख़बर मुझे बड़ डर लग रहा है ममा नहीं तु मिल्कुल मेरे नहीं तु मिल्कुल काजल मैं मैं पता लगाती हूँ शाजिया ळी तो हांजिया ज री जू रवान al 1, 3 क्री तु मिल्कृalone ही तो हांजिया जू हांजिया जू हांजिया जू बबडर क्री तु से अवोता eg काजल बोल रहे हैं करन का दो दिन से कुछ पता नहीं कोई मुझे बताता भी नहीं कि वो कहा है प्लीज है प्लीज हेल्प में अंकल कहीं होने कुछ दोन्त वरी बता आई लुक इंटे मैंटर के अंचे मार के नहीं देता है मारते मचे तुझे आसानी से मरने नहीं दूंगा क्या चाहता है मैं चाहता हूं तो जिन्दा रहे गुटनाइट करन का कहीं कोई पता नहीं चल रहा है काजल बहुत परिशान है आप कुछ कीजे ना गार जाना है ना पीवी इंतजार कर रही होगी ले तोड़ों पीके जा चाहाँ प्रिश्वी दोड़ों रहे ऊड़ों पीके जाँ आप लोग समझ नहीं रहे हैं मैं सच कह रहा हूं गावा फिरोजी ने मुझे पकड़ा और उसी ने मुझे ड्रग्स दिये और इस रिपोर्ट के नुस्तार तुम्हारे अंदर जो शराब पाई गई वो जब वो मुझे ड्रग्स दे सकता है तो क्या मुझे शराब नहीं पिल और फिर मुझे गाड़ी में बिठा दिया और फिर मुझे गाड़ी वो जब जानते हैं कि आपकी इस हरकत से फुटपात पर सोहो लोगों का कितना जानी माली नुकसान हुआ है वह मैंने नहीं किया वो गावा फिरोजी ने उसकी वज़े से सर बस एक बार सर गावा यह फिटनेस सेंटर कब से जड़ रा है ट्वेंटी यह आप कितने साल से हैं सैवन एर्स वेल्कम करन सब ठीक हो जाएगा करन मैं तुमारे साथ हो ना करन मुझसे बात करो ना करन करन प्लीज बात करो मुझसे करन प्लीज टॉक टुपी करन करन इसे जवाब दीजे आपका मानना है कि गावा फिलोजी जिन्दा है अगर वो जिन्दा है तो कहा है बोलिए आप जुप क्यों है जवाब दीजेए कि आप जैसा कानू का नक्वाला ऐसी अरकत करेगा तो आन जंता का क्या होगा डिसी भी करन आप हमारे सवालों को जवाब कुले देते हैं करन्त हर चीज के लिए मीदिया को जिम्मेदार नहीं ठेरा सकते कि उन्होंने सच्चाई को तोड़ बरोड़कर या बढ़ा चाड़ा कर पेश करने के कुशिश्की है क्योंकि उनके सामने भी तो वही फैक्स है जो हमारे सामने सच्चाई सिर्फ एक है कावा फिरोजी अफसोस है कि सच्चाई तुमारे सिवा और किसी को नजर नहीं आ रही है कावा फिरोजी है सर वही मुझसे पतला ले रहा है वाई डूंच यू अंडस्टैंड करन यू ज्यांच नहीं हो जाती है तो में नोकनी से मॉत्तल करने का हुआँ यू अर सिस्पंड़। अर जै और जैस्टैंडरी तुमें अर्जुन संग जाती है अर्च से इस के इनचारज आप है और इसकी पूरी कारवाई का जिम्मा आपका है मुझे आप लगों से ये उमीद मा थी to help with your inquiry and to help with your sister क्या बाती करें तुम बहुत परिशान लग रहे हो कुछ नहीं I know, तुम्हें नुकरी से सस्पेंट कर दिया गया ना? किसने बताय के मुझे सस्पेंट कर दिया? तुम क्या समझते हूं तुम मुझे नहीं बताओगे तो मुझे नहीं पता चलेगा मुझे अंधेरे में रखके तुम्हें क्या मेलेगा कर रहे हैं सब कुछ जानते हुए भी सवाल कर रही हो यह मेरी प्रॉबलम है मैं खुद सॉल्व करूंगा मैं जानती हूं लेकिन मैं तुम्हारी बीवी हूं प्यार करती हूं तुम्हारी मदद अगर ना भी कर सकूं फिर भी तुम्हारी फिक्र करने का तो हख यह मुझे तुम्हारी जूटी बातों को सच मान लूँ तुम्हारी जूटी बातों को सच मान लूँ कभी अधा कभी पववा भी पीते हैं अगर फोकट की मिल जा है तो मतका भी पीते हैं पकड़ कर ले चले पुलीस वाले मुझे थाने में मैंने कहा थार हुजूर मेरे अब्बा भी पीते हैं कि वोला टिकरते हैं क्या मंगते हैं मैं तो मांगने वाला लगता हूं अबे तू क्या देगा मैं क्या लूँका तो खुदया मुझता ही ज्यूंग 5 मत भी तू इसका आदी नहीं है, बुरी चीज है, मत भी मेरी बार है मेरी जिंदुगी से ज्यादा बुरी तो नहीं जैक्सी, आज मैं उसकी निकाहों में करकेया, जिसे मैं बहुत प्यार करता हूँ, मेरी काजल शक करती है मुझ पर, साब उस कावा फिरोजी की वज़ा से, जिंदा है वो कावा फिरोजी जिंदा है, जिंदा है वो कोई यकीनी नहीं करता मैं करता हूँ यकीन, मैं जानतों साब कावा फिरोजी जैसे शैतान इतनी आसानी से मरने वाला नहींगा उपन फैलाए कहीं न कहीं अपना जहर उगल रहा होगा, मरेगा जरूर मरेगा, जब तुम उसे मारोगे तुम उस राम खोर के बारे में इतना सब कुछ कैसे चांदते हैं मैं और मेरे भाई उसके लिए काम करते थे एक दिन उसने मेरे भाई को मेरी आखों के सामने मार दिया उससे इंतकाम लेने के लिए मैंने अपनी मौत की जूटी खबर उड़ा दी इसलिए बेज बदल बदल कर उस अराम खोर से अपनी मौत को दूर रखता रहा क्योंकि मुझे भरोसा था कि उस तर इंदय को एक दिन तुम ही मौत दोगी मौत दूँगा पस एक बार सामने आजाए बहुत जल में तुम्हे खबर दूँगा कि गाफ रोजी कहां चुपाऊगा बस तुम मिटर डाउन मत करना है टैक्सी बहुत जल मेलेगा अज दूनिया मेरेना है तो काम कर प्यारे आज चोड़ सब को सलाम कर प्यारे साहिप आपके लिए कोई देकर गया है क्या कर दो बहुत कर दो कर दो कर दो काजल! क्या हो साहिब? काजल का है? साहिब, वो तो मंदिर गई है हाँ करें! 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 यह पुजारी जी है! करें! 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 तुम चले यह से! कि आप बोग क्या मानेंगे? मैं पागलू ना? अब परदा चल जाएगा. देखिये! क्यास कि यह पूमाने से कुमिशम्न जी यहер यहमने कुमिशन जी हिर रागारत को nep कुमिशनर जी यह में मैस से नर्लीर चुऴरलय जीए एला चुश्वरॉ में कमिशनर गिटिस झाललgt actual理 जानलत करलो अपाभ ने 현ors काज़, काज़, यह सब जूदे, काज़, एक मेरा यकीन करो, काज़, मैं, मैं तुम्हें काज़, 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 काज़ काजल पती के घर से एक पतनी की अर्थी उठती है ना मा क्या इस लाश को इस घर में थोड़ी सी जगे मिल सकती है काजल मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि जिस ऑफिसर को मैंने महकमे की शान बढ़ाने के लिए लिए था वही महकमे की शर्म बनके रह जाएगा और जिसे मैंने अपने हातों से डी सीपी का तमगा लगाया था उसे डिसमिस करने का हुक्म भी मुझे देना पड़ेगा करना अपना आइकार और वेपन सरेंडर करते हैं, यू आपने एकार्ड और वेपन सरेंडर करते हैं, यू अथा दिसमिस्ट्ग कि यह क्या कर लिया अपने साब क्या चाहते हैं आप मार देना चाहता हूं पार देना चाहता हूं साले को साही की तरह मेरा पीछा कर रहा है वहां कौन कि यह कौन आप मेरा चे आप मेरे हूं कर आप मेरे शाम पर दो पर चेडर धृutta क्या गोडर का पुस्नी लो गीटरा चुम्राइण जाया प्लीज फरा इना चाहते है प्लीज वे ट्रॉण आपको धश्मा प्रोज्य लोव! साफ साफ अपकैलियो आफेकियो साफलेया मिले प्रीस इरन साफ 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 आपके साफ मी ऐए बलब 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 बल यह वाग यूराई बार अखे लिए अपको तेखेज। सला अर्य वादर आपको थेखे थो यह नगी साम इस कियों आपको निए सव अपको भादा अपको मारे कि लिए आपको जिन्दा रहना होगा साव, चिलेजो, अपने तो मेटे डाउन लुगे साव, तेक्षी आपको सलाम करता है, तेलाब लक्षी अर्जोन सिंग, तुम्हें अपने रिष्टे की परवाद न करते हुए, करण सिंग को किसी भी कीमत पर हाजिर करना है, जिन्दा या मुर्दा, सर्थ आपको अगर भागने की कोशिच करें, शूट हम, हाँ हाँ पहुच रहा हूँ करण को पकडने जा रहे हूँ लेकिन ये मत भूल जाना, काजल तुम्हारी बीटी है रुकमनी ये उस वक्त सोचना चाहिए था, जब काजल का हाथ उसके हाथ में दिया था तब मुझे उसकी खुशी प्यारी थी, आज उसका सुहाग एक तरफ तुम मेरे हाथ में हत्यार दे रही हो, और दूसरी तरफ ये सब बोलकर मुझे नहत्था कर रही हो वो गुनेगार है रुकमनी, उसने जुर्म किया है अगर कानून के रखवाले ही कानून का उलंगन करने लगे, तो ये शहर जंगल हो जाएगा शायद कानून बना ही इसलिए है कानून किसलिए बना है, ये तो मैं नहीं जानती लेकिन मैं एक औरत हूँ और उरत का भरोसा इतना कच्चा नहीं होता, कि शक और रिल्जाम की पहली बारिश में भीग कर भेजाए सारी दुनिया भी अगर करन के खिलाफ हो, तब भी मैं नहीं मानूगी कि वो गुनेगार है तुम्हारे मानने या ना मानने से क्या होता है कि उसने अपनी किसमत खुद लिखी है, पापा, आज मेरी जिंदगी का पहला करवा चौत कवरत है, मुझे आशरवाद दीजे, कि मैं सुहागन मरू काचल, मुझे तुमसे बात करनी है अब हमारे बीच में बात करने के लिए कुछ बचा ही क्या है बचा है काचल, जो मैं तुमसे जाना चाहता हूँ एक ऐसा सवाद, जिसे मेरी जिंदगी और मौत का फैसला होना है काचल, मैं सब कुछ खो चुका हूँ तुम्हे खोना नहीं चाहता तुम अभी मुझसे प्यार करती हो ना? तुम अच्छी तरह जानते हो हमारे बीच आहे कुछ भी हो जाए प्यार तुम्हें तुम इसे करती रहूंगी ना? तुम उच्पर विश्वास करो मुझे तुम्हारे विश्वास की शक्ती चाहिए ताकि मैं दुनिया से लड़ सको और दुनिया को ये साबित कर दो के गावा फिरोजी जिन्दा है मकर तुम ये सब करोगे कैसे? उसको मार कर मेरे लिए आप ये युद की शुरुबात है चलन सेंग, तुम चारो तरफ से गिर चुके हो बादने का कोई रास्ता नहीं है अपने आप तो कानून के हवाले कर दो ये मैं तुम्हे आखरी चेताब नहीं देता हूँ बापा राजर फट जाओ किसे? नहीं मैं कहता हूँ हट जाओ रुक्यों गए बापा चला ये गोली मार दीजी मुझे कमान शूट मी शूट मी शूट मी शूट मी मुझे बाहर जाओ करे राजर तुम कर जाओ अधर कर दो टाक्सी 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 जूव ले पर झाओ व्यख लेगल यह क्या रखाज अधरी आगे लोग व्यख लेगल जो पाड़ एक्षान को ये अंकल करमया कभीट करमया करमया काटिए दिदिको काजल दिदिको गावा फिरोसी के लिल काया क्मा जहां। लाइब जन्दियु मतमे very मैं क्यों लाया हूँ अपने भाई की मौत का दर्द जो मैं अपने सीने में लिए घूम रहा हूँ उसी दर्द से मैं करन को तडबता हूँ देखना चाहता हूँ तुमने अपनी जिन्दगी की सबसे बड़ी भूल किये कावा करन जरूर आएगा मैं भी चाहता हूँ वाई मगर तुम तक पहुंचने के लिए उसे हर कदम पर मात का सामना करना पड़ेगा क्योंकि सब तरफ लाइंड माइंड और बॉन लगे हूए अगर वह इन सबसे बचकर यहां तक पहुंच भी चाता है मैं तुनस्वी वाला futurist को अपनी अंखों से मौट के मूह में जाते देखेंगा की वक्त मैं तुम्हारी मौत का कौफ़ उसकी आंख्वंच और देखना शॉर् anything गोर जर्भ गोर जहलं को कि उनने कौना हना मैं तुम्हारी मौत नजर आईगी झाल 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 लुँ झाल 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 कहां है मेरी बीवी कहां है मेरी बीवी कहां है मेरी यहां है नाल कराण! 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 अपनी बीवी की चीक तुझे याँ खींच कर लाई है, न हाँ में, जानता है, मेरे भाई की चीक ने की आवाज हाज भी मेरे कादों में कॉज रही है अब तो वो चीक सुनेगा, जब तेरी बीवी के तुख्डे-तुख्डे तेरी आँखों के सामने हो में हराम खोर अपने भाई की चीख सुनाई देती है उन हजारों मासुमों की चीख है सुनाई नहीं देती जो तेरे ड्रग्स और हत्यारों की बली चड़े है क्या वो किसी के भाई और बेटे नहीं थे आज तु अपनी मौत की चीख सुनेगा नाई करता अथा लिगो प्रुश भाई अविलिखिक भुश भुश प्रुश यहीं देख सुनाई करता अज़े झाल होलाई करता इंद वाँ पुली है क्ांडा हृऍा घस वुड़र टदेज़र व encounters PRO ऐाह sacrific वघर भाई व सिमार कि भुषो campus कि भुष tools भुष कि भुष ब fleet गज खबाँ! गज खबाँ! करएंध कर द कर दोअ कर दो हुआ Sue मोई ड्रेव भादप वोगन अ करेंगे गौतलना कोप्ता करेंग ही ह genre करेंग इंन करेंग NO करेंग डयह नह सब रहाँ करें और भार भारा का?! हुआ हुआ है इए पिर्टेय झाला ने समौ कि घढहे शिल अजर पbourne हृए हुआ अ 大概 बाप भॉट झाल प्लावी झाल प्राइब एंपर कि एंपार शर्णार्या है भी पीजिसर दिल भी खियो खिली कि एंप तोर खुद यह खुथ खियो जाँ लुद सब्सक्रावा ग्र जड़स को दोगे! झाल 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 क्या बात है वजन सिंग जी आज ना कोई सरकारी गाड़ी ना सेकिरिटी अन्ना तुम जैसे लोगों के पास आना हो तो सबसे पहले सरकारी सुईधाये हटानी पड़ती हैं बिल्कुल उसी तरह जिस तरह नहाने से पहले कपड़े उतारने पड़ते हैं हाँ यह अलग बात है कि आप जैसे नेता लोग पानी से नहीं बलके खून से करते हैं करना पड़ता है अन्ना सियासत की देवी बली लिये बीना खुश नहीं होती और फिर उपर चड़ने के लिए बहुत कुछ करना पड़ता है चाला अतनेता वो ही है जो अपने दामन में दाग लगने ना दे दाग लगेगा भी कैसे बजन सिंग जी खून चाकू बेजने वाले पर नहीं बलके चाकू चलाने वाले के दामन पर लगता है और इस काम के तुम बेताज बाश्या हो एक कबुतर उड़ाना है अन्ना जिसके 50 लाग रुपी एडवांस इस बैग में है और 50 लाग रुपे काम होने के बाद बजन सिंग जी, एक कबुतर नहीं बलकि ये कहो कि किसी बास को उड़ाना है बहुत समझदार हो गया अन्ना लेकिन इस बार किसी पार्टी लीडर को नहीं बलकि सी एम को उड़ाना है ताके उसकी गद्धी पर बैठने का मेरा खाब पुरा हो समझ लो कि आपका खाब पुरा हो गया क्योंकि अन्ना जिसके मौत का शुपारी लेता है परिस्ते भी उसकी लाइफ की गयारंटी छोड़ देते है वर्दान हाँ सब शिवा से कहो कि अन्ना ने उसे याद किया हाँ आर्ध हुआ कि अगया ज़ाए तो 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 बहुत ही ज्यादा मतलबी निकला सुल्तान कुछ लाग के सोने के लिए हजारों जिंदगी खत्रे में डाल दी काम अभी पूरा नहीं हुआ है बर्दन हुआ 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 हु कि यार्थ कि वीर्भ कर दुट कि अ ृषinkर पार्फ कि अुर्फ वार्फ कि अ unseren caring तू दिलेर भी है और दरिया दिल भी तेरा नाम सबसे उपर होगा सुल्टान जोंगरी में गोली बारी हो रही है सारे मोबाल यूनिट्स पॉरन रिपोर्ट करें इस्पेक्टर चाहन पॉरन रिपोर्ट करें कि इस्पेक्र चाहन एंगे इस्पेक्टर चाहन कम इन अजन्टली ड़िए इस्पेक्टर चाहन है और इसका जोब तो एकनेल सावी देश गए सर क्या हुआ सर कौन था वो किसनी कि यह सब आप उसका नाम बताई है सारी जिन्दगी सलाकों पे सर पठक के रोएगा हूँ सर बोलिए सर कौन था वो क्या नामे उसका एकनल विल्सन कि मैंने तहकिकात कर ली है इसके पीछे किसी का आतने मतलब मतलब यह कि इन्होंने आत्मत्या करने की कोशिच की ती क्या बख्वास कर रहे हो तुम साहान ना तो गाड़ी में कोई डेंट है ना डेमेज हुए और गा कारी को सीधा खाई में जाते हो देखा ता लोहुने बताना तो तुम्हे पढ़ेगा एकनल इतना बड़ा कदम क्यों उठाया तुमने खुदकुशी करने की कोशिच क्योंकि तुमने आज जब मुझे तुम्हारी सबसे ज्यादा ज़रुत पड़ी तो तुम कमजोल पड़ गए फर्च से भाग रहे थे या डर गए जो भी शहर में हो रहा है अगनिल उसकी वज़ा तुम नहीं हूँ तुमाकों की आवाज में दफन है बंबई और इस सब की वज़े मैं हूँ एक आदमी की बुनिया देन आने चला था अज देखिये पूरा शेहल है कौन आत्मी किसकी बात करियो तुमाद करें तुम सुल्तान मिर्जा सुल्तान मिर्जा इस कहानी की शुरुवात सुल्तान से ही हुई थी सुल्तान निर्जा आजादी के साल दो साल बाद ही मदरास में एक जबरदस्त बाड आई अपना सब कुछ कवां कर वो दो हाथ का लड़का बंबई आगया अगर वो बाड नाती तो शायद बंबई को सुल्तान नहीं मिलता और सुल्तान को बंबई समंदर किनारे गोदी में उसे काम मिल गया सुना है कि सारा देन कोईले के बीच काला होने के बाद उसे चारा नहीं मिल जाया करते थे उस चोटी से उमर में भी सुल्तान को दिल जीतने का हुनर अच्छे से आता था तो मेरे को भीग देगा तो खुद क्या खाएगा दूआ आपकी दूआ खाऊंगा आप बड़े हैं ना तो आपकी दूआ से मैं एक बड़ा इंसान बन सकता हूँ जेब खाली है तेरा और बाते सुल्तानों वाली करता है बस उस दिन उसका नाम करन हो गया सुल्तान उसकी कम उमर और मासूम जहरे ने उसका बहुत साथ दिया मस्दूर से मालेक पनने का सफर शुरू हो गया था मचली की टोकरी में छुपके आया हूँ बच्चा एक दिन समुंदर पर राज करेगा किसे पता था पर ये मुमकिन हुआ क्योंकि वो सिर्फ एक ही बात पर कायम रहता था सुल्तान हमें पठान के साथ नहीं देना चाहिए दुश्मन है वो हमारा जब दोस बना के काम हो सकता बैट्रेक तो पर दुश्मन के बनाएं ट्रक में छह लाग का सोना है कुलीस को मालूम है कि ये सोना शेहर में पहुंचेगा जरूर इसलिए शेहर के हर रास्ते पर कडिना का बंदी है माल आप तक पौच जाएगा लेकिन ये सब होगा कैसे जैसे तू हुआ था उपरवाले के दुआ से थोड़ी महनत से और बहुत सारी लगन से काम हो जाएगा है अजय कैने से विए लेकिन जाले आप है है हुआ हुआ अ हुआ हुआ झाल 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 तू तो बहुत ही ज्यादा मतलबी निकला सुल्तान कुछ लाग के सोने के लिए हजारो जिंदगी खत्रे में डाल दी काम अभी पूरा नहीं हुआ है पर्दन। कि अड़ पर्दन। तूरा नहीं हुआ है याल कि अड़िए हुआ है। य्याथ है। कि रहीं हुआ है। नहीं हुआ है। कर दो दो σκ crash लाक अलवा छूलवा प्रूलवस ठुलवस सबती Nigeria उलवस सुन कि औरनuh सका तूक तू दिलेर भी है और दरिया दिल भी तेरा नाम सबसे उपर होगा सुल्तान सुल्तान को बंबई से प्यार हो गया था वो नहीं चाहता था कि बंबई की सड़कों पर दहशत पहले इसलिए उसकी पठान विश्नु वर्दन और वर्गिस से मुलाकात सरूरी थी लड़के सबके तेज हैं बाजों में सभी के दम है अगर हम आपस में लड़ेंगे तो नुकसान हम सबका है सोच लो बात ख़तम करनी है या कहानी शुरू तू कहना क्या चाहता है सुल्तान कौन सी चौकी में सबसे ज़्यादा सलाम होता है वर्दन है दारावी तो पर ठीक है दारावी चौकी से लेके परेल चौकी तक हम ऐसे कोई आपके काम में तखल नहीं देगा शुल्तान यह बट्वारा में मन्जूर ना होतो मैं चाहता था कि हम सब अपने अपने थंदे में पड़े बने लो काट लो एक दूसरे को हम सब आपस में लडएंगे उससे पुलिस का काम अशान होगा हमारा नहीं जब तो उस बना के काम होसता है पठाम भाई तो फर दुश्मनी क्यों करें टूंगरी चोखी से लेकर साइन चोखी तक आपका वर्गिस भाई कुलाबा चोखी से लेकर अतारदेव चोखी आपका सुना है आप बहुत तेज़दा है अरंग्रेजी बोलते हो वागाम आएगी बैंडरा चोखी से लेकर वर्स हुआ चोखी विश्नौ आपका पुलिस चोखी के हिसाब से शेयर बाट रहे हो सुल्तान चोखी है जाए पुलिस की हो शेयर के कमिशनर तो हम ही लोग है सुल्तान सारा शहर तो हम लोगों में बाट दिया खुद के लिए क्या वैसे तो पूरा बंबई मेरा है और दंदे के लिए मुझे जमीन की जरुत नहीं समुंदर है ना मेरे पास यह समुंदर है जो हिंदुस्तान को बाकी मुलकों से मिलाता है इसके लिए रुपे कबजा कर लिया तो हमारा जहास कभी नहीं टूपेगा जिन्दा थे वो लोग जिनमें हालात पदलने की हिम्मत थी जिस चीज पर हमने रोक लगाई उसी चीज की उन्हाने स्मग दिन शुरू कर दी उन लोगों ने ऊपर चड़ने के लिए कानून को ही अपनी सीड़ी बनाए दागा साहब छे मिलके मालिक हैं भाई से जगड़ा हो गया यह काम तो पुलिस का है पैसा तो वहां भी देने हैं आपको भी हर काम पैसे के लिए नहीं करता कि सुल्तान भाई महर्भानी कीजिए सब कि दागा साब के लिए एक टैक्सी मंगाओ मैं टैक्सी से क्यों जाओंगा मेरी तो गाड़ी मैंने काना है मैं हर काम पैसे के लिए नहीं करता कि अज़ प्रदद कर दो बेटा कि इसका खाना भीना टीक से करता है और दुआ में याद रखता है कि इनका साइन लिए इस प्रेसाइन लिए को रट के चेरी से नहीं डरता हूं मैं समझी क्या छूटने के बाद सबसे पहला ते को धक्क्यमार के घर से बाहर निका लूँगा यह जब चल जो अपनी मा की इस सद नहीं करते मैं उनका पाप बढ़ कर आता हूं ना अभियात रखना सुल्तान बेर्जा सुल्तान हर आदमी के साथ था जहां जहां सरकार करीबों की मदद करने में चुकी वहां वहां सुल्तान उनके लिए आगे बढ़ कर खड़ा हो गया बुजर्गों की कहानियों में एक ही राजा होता था इस कहानी में दो हैं एक राजा बना अपने जिगर से दूसरा अपनी जिद से बनना चाहता था प्ला आप चाहता था था कर दो है आच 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 आचने को क्या नाम है तेरा शोइब खान और तेरा जावेद पेंट पहना शुरूर नहीं किया और चोरी करना चालू निकर में भागने में आसानी रहती है ना जुबान चलाता है चल प्रिस्टेशन मुझे इंदर करके कोल सा मेडल मिलने वाला देखो आदे सिके रख ले दो तीन दप पर ही रहता है पुलीस वाल है वो भी सब इंस्पेक्टर खान क्या अरे जाने दूना साब अब बहुत मारेगा तब ही तेरी अकल ठिकाने आएगी चल चल प्रिस्टेशन तुर बड़ा है नो तेमें जोर जादा है पर याद रखना जैसे यसे मेरा उमर बढ़ते जाएगा तेरा घटता जाएगा जैसे यसे मेरा जोर बढ़ता जाएगा तेरा कम होता जाएगा तब दिखाऊंगा जितना मेरा भाब मुझे आज मारेगा सब चुक्ता कर दूंगा सूथ समेथ पुटेश साले कि ऐसी कौन सी जरूत है तेरी शोयब जो पूरी नहीं होती बोल कि बोल कि ना तेरी आखों में शर्म है ना माफी आखें नीची कर आखें नीची कर आज मैं तुछे सीधा करके छोड़ूंगा शोयब खान क्या कर रहे भाई पांच ठापड मार चुक है तो मुझे अब आप जाने भी दू पच्चा ही तो है बच्च बच्च में सुल्तान बनने की चाहती पर सुल्तान के दिल में एक ही नाम था रहाना इस कहानी की सबसे खुबसूरत और एहम कड़ी रहाना हो हूं है हूं है आफ बहूँ पुरसर वात कि मदा कि आपने तो कमाली कर दिया मैदु एक मुत मुझे भी दीजिए फ्रीहाना चीर मेरी फिल्म बी कर लीजिए हमारी मैगजीन के पार्टी में आने का बहुत बहुत शुक्रिया माइफलेश है आपने बच्पन में भी काम किया और आज भी आप एक कामिया घ्रोइन हो इतनी लंबे इनिंग्स प्रेहाना जी कैसा लग रहा है फ्सीनमें काम कहते थी, तो लगता था सब खेल और आप काम कर रही हूं क्योंकि खेलने क्यों मन नहीं रही है इस पार तो तुम बेस आक्टर सवाट चीत कई हो लेकिन इस पार पर स्याता मत इतुराना मेरी आने वाली चार फिल्में काका के साथ है जानती हो उन्हें लोग क्या कहते हैं सूपरस्टार मैं मैं लास्ट क्वेशन आप सब की ड्रीम गर्ल हैं आपका ड्रीम मैं कौन है ना क जो साथ सेकंड में मेरा दिल चीत ले हैं इस दम सेट राकी नहीं है एए चंदरू गड़ी रोग गड़ी रोग अरे रहाना जी आ गई एक नट भाई प्वेले बार मिलने जा रहे हो खाली आतमाज जाना है कि चारा नेका है साहब कि यह तो बड़ा है यह महिंगा होगा अरे साब कोई भू ढ़ालो सब चारा नेका है सोच यह दुनिया का अखरी अम्रूद है इसके बद कोई और अम्रूद नहीं होगेगा अब यह कितने का है चार रुपर सोच मुम्ताबस ने अपने हातों से इसे पानी दे कर हुआ है सलिम के आत में फूलने ही अम्रूद रहता था अब यह कितने का है चारीस रूपए अफे जय आर सोच अदम ने सब्से पहले शेव नहीं यह अम्रूद खायип अब यह कितने का ता यहां, चार सुदू गए एक कुर्सी ले आओ कुर्सी आने तक यहां आराम कर लो जब तक तुम चैसे मर्द दुनिया में है, और तो को आराम कहां ज्यादा छूमी बनने की जरुरत नहीं है खुली किताब हो, एक दो पन्ने हम पढ़ लेंगे तो क्या फर्क पढ़ जाएगा फायदे में रहोगी, समझी तुम शराफत का पार्ट पढ़ लो, तुम्हारे लिए वो ज़्यादा ज़रूरी है आपके लिए एक छोटा सुतोफा, कबूल कीजिए एक कौन है तू? पूरे चार सो रुपए का खरीदा है महेंगा कुछ ने मिला तो सस्ते कोई महेंगा करीद लिया अरे देखो भाई, देखो रेहाना जी के चाने वाले उनके लिए चार सो रुपए का पेरू लेके आएं चल दे दिया न, फोटियां से आज रात खाना खाएंगी आँ मेरे साथ अबेव अमरूद, तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है क्या रेहाना जी तुम्हारे जैसे राह चलते के साथ खाना खाती फिरती है क्या चिन की मंजिल एक होती है वो रास्तों पर ही तो मिलते हैं अबेव शायर, बंद कर अपनी महफिल, नहीं तो अभी शमा बुझा दूँगा तेरी में क्या यह, क्या कर रहे हैं मैं दिल लगा रहा हूं तु जुबान लड़ा रहे दिमाग तो नहीं खराब हो गया, जानते तुम किससे बात कर रहे हो कि देखिये धेव 2-4 फिल में ऐसे लगता कुटा हाफ रहे हुआ है अभी दुझे भार फिकता हूँ हस के लिए थिखाए हस के लिए हस के अपने थे हरा अधे बड़ा भी तरह नम बता मेरा सुल्तान मिर्जा सुचान भाई, गल्ती होगी, मुझे वागे एक्षिक डिया थिए, सुचान भाई चुप आज रहात आट बजे में आपका इंतरस करोगा आपकी सबसे पसंदितना चगह पर सुचान जी, सुल्तान जी, रहाना जी चुप एक है का लगो भी किसा है है सराज भी आख जो है तलो नाखिए जंदगी में बात बन गई इसक मजभब इसक मेरी जात बन गई सब्ने तेरी चातों के सब्ने तेरी चातों के मैं देखता हूँ अब कई दिन है सोना और चांदी रात बन गई यकीन नहीं हो रहा लेकिन यकीन था कि आप सरूर आएंगी सुल्तान मिर्जा राइट आप यहां कैसे आपको कहा तो था कि आपकी पसंद की जगा पर इंतिजार करूंगा यहां तो कर रहा है कि अपकी सुल्ट अभी वही एट कुछ है इस बात को तो फद्दर बीस दीन हो गई ना अहम अठार आठार दिन से यहां इंतिजार कर रहा हूं और रोज अलुकों भी घा रहा हूं अलुकों हुआ क्यूं सुना आपको बहुत पसंद है ओडर करूं आज भी आपको केले ही खाना पड़ेगा, मैं यहाँ आप से मिलने नहीं, एक फिल्म की कहानी सुनने आई हूँ और आज करेला और कीजिए, मुझे वो भी बहुत पसंद है इसमाइल, एक करेला आज भी आप किसी कहानी सुनने आई हैं या हमारी कहानी आगे बड़ेगी बेसबरात में जबान भी जला लेता है और खाने का मज़ा भी नहीं ले पाता है एक बात कहूं चब-चब कोई hero आपको पड़े पर चूँता है तो मैं आखे बंद कर लेता हूं ऐसा क्यों पता नहीं जब याप पड़े पर रोती हैं मैं कुर्सी पर रोता हूं ऐसा क्यों पता नहीं वो फिन अनपड़ भाप जब आप hero से कहती है कि मैं तुमरे बच्चे की मा बनने वाली हूं तुमा कसम आप बेट से लग भी नहीं रहे थी और मैंने बच्चे का नाम भी सूच लिया था क्या मैं आपको बच्च हो सकता हूं ऐसा क्यों मैंने हमेशा आपको टिकेट ले कर देखा है आज आप मेरे सामने बैठी है तो देखना चाहता हूं कि यह सच्छा ही है सबना कौन है तुम सुल्तान मिर्जा नाम तुम्हें चानती हूं और इसका असर भी देख चुकी हूं लेकिन सुल्तान मिर्जा है कौन पता नहीं अब यहमत के नाप ऐसा क्यों जनम दिन मुबारक हो तुम्हारी के कोई दिक्ष्णवी है जिससे तुम्हें समझने में आसानी हो जाए ऐसा क्यों तुमने कहा था तुम्हारे जनम दिन का जशन है यहां तो सिर्फ हम ही दोनों है मैंने सुनाया कि दो लोग मिलके घर बना लेते हैं हम जशन नहीं मना सकते हैं वैसे भी आज पहली बार में अपना जनम दिन बना रहा हूं ऐसा क्यों आज से पहले कोई ऐसा मिला ही नहीं जिसको मेरी पैदा होने की खुशियों जनम दिन की खुशी तो मुझे भी कभी नहीं हुई बहुत सारे लोग आते थे बहुत सारे तौफों के साथ जिनकी कीमत मुझे चुकाने पड़ते जो मुझे मनजूर नहीं था आज पर इस वक्त को याद करती हूं तो सपने भी खिनौने आते हैं कि तीन तौफे लाएं हूं तुम्हारे लिए हर तौफे के साथ एक पहली है हाल कर लोगी तो तौफा तुम्हारा पहला तौफा पच्पन से आज तक तुम कभी इसके अंदर कभी बाहर आसी चीज चेल नहीं हद कड़ी सफेद कमीज जैसी तुम्हें पसंद है तुम्हें रंगों से परेज है क्या रंगों से परेज नहीं काले से बैर इस बैर की वजे बच्पन काली रातों में गुजरा और जवानी काले कामों में गोदी में काम करता था कोईला भरता था क्रेन में बस वो काला कोईला मेरी रग रग में बस गया, यहां तक कि आखे खुली रखो तो आसू भी काले, और बंद करूं तो सपने भी काले, तब से इन पलकों का रहा है हमनी, मेरा दूसर तोफा, इसमें ऐसी चीज है, जिसे तुमने आज तक अपने गले से दूर रखा है, कानून का पंदा, टाय है टाय, तुमने आज तक मुझे टाय पहने हुए देखा है, तुमने मुझे अमरूत खाते हुए देखा है, लाए ना मेरे लिए, तीसरी पहली तुम रहने दो, इसमें घड़ी है, खोल के देख लो कैसी है, क्या हुआ, अच्छी नहीं लगी, अच्छी है लेकिन चलनी दी, मिर्जा जी यह अपनी मर Bridge से नहीं चलती, खलाइ पहनेए, आप के नफस्के हिसाब से चलेगी, यह नफस के छले तो ठीक है नफस्के हिसाब से नहीं चलनी हूए इसी दौरान मेरी POSTSlim, बंबईी में हुई, बंबईी रात की बाहने रहता है, अब रात की बाहों में रहते हैं कुछ खतरना की रादे, कुछ खतरनाक लोग जो एब कहां जा रहे हो? आप अज कहां की रखवाली कर दो? बांद रहा अज पेली बार सही रास्ते पर मिल हो मैं भी इसी तरफ जा रहा हूं बैठो अब यह दे तु यह मार अबब अबब क्या अब बाकी ड्यूटी आज यहीं किये तो पिर कल पर रखे आज का काम कल पर छोड़ोंगा तो आज बुरा मान जाएगा जड़ काम बता काम बता यहलो सार दूआए गुए उनfa कीजा कीजाए कीजाए कीजा तुम चाहते क्या, चाहते क्या तुम लॉग तेक तु बट पिटगिया है, इस हाले पे घर पी नहीं जा सकता, हुँँ, वो खर देख रहा है वहाँ जा, बेल बजा, डॉक्टर बुला, और दर्वाजा कोल के रख, चरण वहाँ फाँ नहीं, वहाँ जाए, वहाँ जा अगा एक है, वहाँ जाए, आजए, प्कॉन आगया इसने रात को अरे देखो, क्या हुआ, अरे पॉपोन है यह, अरे, आरे, अरे, पर चलू तो हुआ यह काफी भारी है क्यासा लगा मान? वो दिखाना यह? यह लेटिस्ट डिजाइन है अच्छा है पर समझ में नहीं आ रहा है तुझे यहार समझ में नहीं आ रहा है और मुझे तुम निकल यह से क्या? चल निकल शोहब क्या कर रहे हो? माम आप रुखे आप रुखे अगर अभी ने गई तो जो पहन कर आए वो जेवर भी यहीं छोड़ कर जाएगी यह क्या बत्तमीजी है आप लीज बैठे यह देखे और नहीं पेस्ती करवानी हमें अपनी अपांी माम मारने की उमर है और जंझना करी ऒने निकिए तुम कभी नियंस दोगे आ हमर सुधरने ने ही बिगढने की है इतना ही मत पिख्ड़ो की ऊप्रिगणा मुशकिल हो जाए तकी माब ठीक तरा से बिगडा भी नहीं और तुम्हें सुधारना शुरू कर दिया बातिर मत बनाओ, काम बोलो, क्यों आए हो? बेचना है? पेनाना है किसे? इसे तुमें किसके गले से निकाल कर हमें पेनाने लाए हो? क्या खा तुमने? तुमें के लगता है कि मैं चोर हूँ? लोगों के गले काटता है पिरता हूँ जा मुझे नहीं देना तुम्हें शोयप ठीक है, नाराज मत हो तो हाथ छोड़ो मेला हमने छोड़ते हैं तो कहां जाओ के? शोयप शोयप, ज्या करे हूँ? बिगढ़ना शुरू कर रहा हूँ शोयप तुम सुतारना मत शाम का इंतिजार नहीं कर सकती थे शाम तक रुकोंगा तो सुबाबुरा मान जाएगे शोयप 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 जाओ वैगनल तुमें कराइम को रोकना नहीं खात्म करना है माफिया बॉम्बे में है और पढ़ते जा रहे है अगर उन्हें नहीं रोका गया तो फिर कोई कुछ नहीं गरभाएगा सिर्फ पांच लोग जो ठीक से पड़े लेखे भी नहीं है मगर फिर भी पूरा शहर इनके कभजे में है जहां दूरदाशन नहीं इसे जानते हो ना? इसे को नहीं जानता मशूर फिल्म स्टार रहाना उससे भी ज्यादा मशूर बात यह है कि आजकल ये सुल्तान मिर्जा के बहुत करीब है बाखी सब छुपके काम करते हैं और सुल्तान के बारे में रोज अकफार उमें चपता है तुम खुद सोचो आज का नौजवान जिसे छोटी मुटी नौक्री पानी के लिए बड़े बड़े पापड बेलने पड़ते हैं उसके लिए सुल्तान मिर्जा खुदा है एक बार उसके रस्ते पर चलो बंगला, गाड़ी, फिल्म स्टार सब मिल चाहिए जुर्म के रास्ते कितने ही मखमली क्यों ना हो सर खतम तो जेल के कंबल में ही होते हैं इसे जेल तक पहुंचाना इतना आसान नहीं है काड़ी चाहे कितनी भी तेज हो सर उसे रोकने के लिए एक कील काफे है You leave it to me, sir Good luck Ramu, Moti कहाँ चलेगे सब के सब घर में लाइस क्यों नहीं है कट किसने कट बोला फुल लाइस मेरे होते हुए कट किसने बोला जब कर लो ये सील करो सब कुछ चली माडम कमाल करते हैं आप और कौन है आप पहले आप कट बोलते हैं आप डिरेक्शन देते हैं आप आखिर हो कौन ये फिल्मी सीन नहीं है सरकारी सीन है और इसे डिरेट करने के लिए सरकार ने मुझे अपॉइंट किया एसीपी एगनल विल्सन पॉंबे पुलीस बंद कर रहे सब चलो आप मैडम लाइन में खड़े होने से मना कर रही है ये मैडम नहीं है मुर्ली बॉस सुल्तान मिर्जा की चहेती तो सुरत उँजे होंगे ही यहां रूबाब दिखाने से क्या फारद़ ये मिजाज अगर सूल्टान मिर्जा के सामने दिखा तो वो मने मुझे पूरा यकीन है कि मेरा मिजज और मेरा मेसेज दोनों सुल्तान मिर्जा तक पहुंची जाएंगे हमारे पास पुक्ता सबूत है कि रहाना की हर फिल्म में इसके यार सुल्तान मिर्जा का पैसा लगा है अब ये पैसा सुल्तान ने कोई दूद बेच के तो कमाया नहीं है तो गयर कानूनी पैसे से बनी हुई फिल्मे भी गयर कानूनी बंद कर दो यह सब ओ नहीं पाइसा प्लीस ऐसा मत कीजिए देखिए मेरा लाखों का नुक्सान हो जाएगा फिल्म अगर दुबारा शुरू करनी है तो अगली बार ऐसा कलाकार लेना जिसका स्मगलरों के साथ उतना बैठना ना हो और भी बैतर होगा कि वो उनसे नफरत करते हो वरना फिल्मे शुरू तो होंगी उन्हें खतम नहीं होने दूगा चलो बंद करा सब यह मैडम वह लोकेशन की परमिशन नहीं मिली है इसलिए आज भी किसी की लोकेशन तो किसी की स्क्रिप्ट नहीं फैनल होती और कभी हीरोडेत नहीं देता है तो आज भी शुटिंग एंसल ठीक है यह मेरे लिए ऐसे है जैसे तुम्हारे लिए वर्दी पहन कर तेश से घद्दारी करना तेश से वफादारी किसी एक शक्से घद्दारी से कहीं जदा बढ़कर होती है प्यार मेरे लिए वफादारी से बढ़कर है तो फिर यहां क्या कर रही हो जीना प्यार से बढ़कर इंसान की दुखती रग उसकी हर ताकत से बढ़कर होती है सुल्तान की दुखती रग हो तुम और तुम्हारी एक्टिंग ऐसे भी मुझे दो फिल्म से निकलवाज चुके हो तुम जीत कई तुम सबूत लाई हो तुमें मिलने का और क्या मकसद हो सकता है ये लो क्या है इसमें ये समझ लो सुल्तान बंद है इसमें जल्दी से इसे खोल कर देख लो इससे पहले कि मुझे यहां तुम्हारे साथ को देख ले प्लीज प्लीज ये फोटो मच आपिएगा नहीं तो सबको पता चल जाएगा कि इस इस इंस्पेक्टर ने मेरा पीछा चोड़ने के रहे मुस्से रिशुत ली है ये तो फ्रेंट पेज की न्यूज है मैडम जब के रहेगी ओ गॉड प्लीज हजिए यहां से हजिए प्लीज हो जखीए लेगा याज है झापरी से थापरी से यहां से तिस लेएगे जब को शीएँ चैसा कि अपकूर के अम्मा तू जब जब मिल दी कुछ अच्छा जरूर होता है उटा कैसा है मेंगाई के साथ साथ भोभी तेजी से बढ़ रहा है तू महंगाई की चिंता मत कर बेटे की चिंता कर उसे पढ़ा भाई तूम जिता कर रहे हो ना कोई नहीं कर दो बस दुआ में आद रखना दस पैसे के अकबार ने बड़े ओफिसर की इज़त को उचाल दिया अब सर अब क्या करेंगे ट्रांसफर या रिजाइन क्या सर कोन है तू से नाम नहीं पहचान बता इंस्पेक्टर सोहल खान बंबे पुलिस क्राइम ब्रांच इभी एग जी है रात बाजारू के साथ गुजारता है या बीवी के साथ बीवी के साथ सर तंखा तो तू पुलिस की लेता है दिश्वत किस-किस की लेता है सर इसका इलजाम कोई नहीं लगा सकता मुझ पर माबाप के साथ बत तमीजी करता है बत सो लुकी करता है उनके साथ सर क्या बात कर र आज के बाद सुल्टान मिर्जा का नाम सुनकर तुम्हारा खून नहीं खौला तो ठंडा कर दूँगा सबको तो ना ट्रांसफर ना रिजाइन पिछवाड़े बेर लात मार के बाहर निकाल दूगा सुल्टान तेरी ये चाल तो काम कर गई लेकिन बाजी अभी बाकी है मुझे एक स्राक एक मौका एक मौरा चाहिए तुझे खतम करने के लिए अगर मैं तेरा बाप नहीं होता न तो इस वक्त तेरे पर मुकदमा चल रहा होता और सालों तक जेन में सड़ता तू उस लड़के ने तुझे देख लिया था पर मैंने मैंने बात घुमा दी मैंने कहा कि मेरा बेटा ऐसा नहीं कर सकता घुरमा सड़ आज रात तू जेल में ऐसे काम का यहीं एंजाम है बैठ अबबा क्यों आगई अकल ठिकाने अपनी अकल देखिया ताला खुला चुड़ दिया तेरी तो कान गरम जोशी अची चीज है लेकिन अगर हद से बढ़ जाये तो खुद को जला देती है पर अफ की तरह ठंडा रहने का भी क्या फाइदा साब तोड़ी दे रखड़े फिर पिगर ले जो खुद नहीं पिखलते उन्हीं को पिखलाने के लिए कानून बनाएं कानून तो मुझे अपने बाप जैसे ही लगता है कमजोर लाचार करीब चुकर बतमीज यही अपका कानून हाँ एक तमाचा चार बात एक रात हवालात एक मशोरा है अगर किसी चीज की लट पड़ जाए तो वो लट आदमी की पहचान बन जाती है पहचान ही तो बनानी है न सब और शेयर में करना है क्या है चाहे वो रास्ता गलत ही क्यों ना हूँ रास्ते की परभा करूंगा तो मन्जिल बुरा मान जाएगी आफ्सक्राइब तो महांट करूंगा जाएगन क्योंसा गोड़ा खेला है लेकिन तुम यहां गोड़े के लिए नहीं आया है काम बोलो रेस खतम हो जाए फिर बात करते ना सुल्टान भाई रेस खतम होने के बाद मैं यहां क्या करूंगा थोड़ी नीजी बात है कि मेरा बेटा हाथ से निकल गया है कल खुद मैंने इसको जेल में बंग किया है मेरी बात सुनता है निया बिगरता जारा सुल्टान भाई अगर आप मैंने सुचा था आप कुछ कर देंगे तो कि अपनी तरह वर्दी और वतन की कसं देला दो उसके बस की बात ही नहीं सुल्टान भाई गरम घून है किसी की बात सुनता ही नहीं है मैं इसलिए आपके पास आया है सुल्टान भाई जिनका पुलीस से कोई वास्ता नहीं है सुल्टान भाई किसी एक में लगवा दीजे लड़के की जिन्दगी सुधर जाए लिए हुआ है कर दो तेरह आप ने अज तक अभी रश्वद नहीं है यह उधर है कमागर चुका देना और अपने बाप का नाम रौशन करना ने तो करना है यंदा कोई शिकायत नहीं आनी चाहिए कोशिश करूंगा कम से कम आपको तो खुश्च रख सकूंग शोयब की मदद करने के लिए आपका शुक्रिया अपना और इसका चालू वेपफाई अपना शुक्रिया सही लोगों से पहचान बना लिये शुएब अब तो तेरी मंजिल भी तुझे मिली जाएगी क्या खान अधारा सान में तुने कभी प्रसाद नहीं खाया और आज भगवान ही बदल लिया हवारी तस्वीरे किचके अपनी दुकान में लगा लेना शोयब कभी जरद पड़े तो दोनों एसे एक भगवान चिल लेना तुम्या क्या कर ले हो सुभे सुभी दुकान से बागा है पांके नहीं आया पहली बोनी करके आया हूं तेरे ले गिफ्ट पी लेके आया हूं तो दो यहां सब के सामने चल कोने में चल चल ना लड़कियों के लिए कौन सी दुकान से तौफाल आते नहीं मालूम तुम्हें क्यों इस पर क्या खरबी है हां चकना भी लेका है हम के क्या पेश्री नहीं ला सकते थे वो तो जनन दिन में खाते है ना बहुन ही हुई है पैदा नहीं हूआ हूं कला है है एक मतास को ताज में है लाउ स्टीकों ये स्ब कुछ तुझ्य ऐ प्यार के घर नहीं है प्ता है मेरे दुस्ते पुतल दे के किसन तो जाओन आ प्नी दोस्तों के पास उनकी साथ पियो। हम पर यह महर्वानी कियो के अ जिन गालों को चुमना तो नहीं को गिला कर दिया, हाँ? चल, मार मुझे, मार, लेकिन रो मत, मार, मार, मार दूसरे गालबे, मार क्या प्यार में हलका मारती है कर दूसरे मारना तुम हमेशा मौके की तलाज मे रहते हैं, है ना? जो मौका छोड़ दे, वो कैसा मरती है? यह डोंगरी एक जौला मुखी की तरह है, हमेशा दहकता रहता है आपका वहां जाना ठीक नहीं है दिल्ली से बॉंबे क्या मैं यह सुनने आया हूं कि मैं अपने ही राजे में खुले आम नहीं गूम सकता? पर अगर यह बात आपनेता उनने पहले सोच ली होती तो आज यह नौवत ही नहीं आती आजादी से आज तक वहां के लोग ना तो फेले हैं ना बड़े हैं बससे कुड़ते ही जा रहे हैं अपनी ही गरीवी में लाचारी में उनके गुश्य की लहर सहलाब बन चुकी है सर पॉलीस साथ है तो पर डर कैसा? जितने पॉलीस वाले हैं उससे जादा तो गलिया है वहां पर किसी सर फिरे ने चपल मार दी तो हम आपकी सुरक्षा की गरंटी नहीं दे सकते हैं अगर पुलीस सुरक्षा की गरंटी नहीं दे सकती तो फिर और कौन देगा सर एक आदमी है कौन है वो सुल्तान मिर्जा आज सुल्ताओ को आज सुल्ताओ को कि आप लोगों को किसी भी प्रकार की परिशारी हो तो मुझसे कहिए मैं आप लोगों के लिए ही यहां आया हूँ कोई कुछ नहीं बोल रहा है सब गोरे जारे है कि अप लोगों कि आप लोगों कि आप लोगों कि अवाँ जाब जाब! सरकार खुछ चलके तुम्हारे पास आईये! सुन लो क्या कहती है! ओल ये मंत्री जी, सब सुन रहे हैं! पॉलिटिक्स में जाओ, जीट जाओगे! अगर हमारा कैबिनेट पॉलिटिक्स में आ गया, तो आपका कैबिनेट का बाडियों के भावबिक जाओगे! जिन्दगी हो तो स्मगलर जैसी, सारी दुनिया राख की तरह नीचे, और खुद धोही की तरह उपर! बात में तो दम है थी, लेकिन स्मगलर बनने का दम हर किसी में होता! नया नया मुल्ला अल्ला अल्ला बहुत करता है, सुल्तान ने काम क्या दे दिया, उसकी सारी बाते ठीक लग रहे हैं तेरे को! सुल्तान ने जो दिया है वो सरकार भी नी दे सकी, रोजी रोटी! तो बोल गटू, कौन बड़ा है? सरकार या सुल्तान? अरे तुम लोग जिसकी तरफदारी कर रहे हो ना, वो सर से पाउं तक पापी आदमी है! सही गलत कर तोल मूल करने वाले हम कौन होते हैं, हां? वो एक से छीनते हैं तो दस में बाटते भी है, मारते हैं तो बचाते भी है, ना मुझे उसकी सर पर बैठना है, ना पैर उपर गिरना, मैं सिर्व इतना क्या रहा हूं कि उसके हर काम के बीचे कोई न कोई वजय जरूर रहती है, वजय तो है, पैसा हां, और इसे भी दुकान की तरफ ध्यान देश होए, अगर मैं तेरी जगह पे होता न, तो इन स्मगलर से इससे आगे की दोस्ती तो कभी नहीं रखता, मैं भी दोस्ती नहीं रखना चाहता, सिर्फ बड़ा बनना चाहता हूं, फिर उसके बाद, सारी दुनिया राख की तरह नीचे, और ख मेरे जो जेवर चोरी हुए न, यह उसके आगे कुछ भी नहीं है, और आप क्या खड़ी-खड़ी मुसकुरा रही है, हमें जर और जेवर दिखाएंगी आप, सुन, इधरा, तुम्हे मेरे जेवरो की फिक्र होती है, तो इस वाँ तुम पुलिस टेशन बैठे होते, चारी तुम क्या रही हो, अरे देखो रामन, यह मेरा हार है, मेरे निशाहन लगी है इसमर, चलो ताले से चोर कमीनी, आपको कुछ ने कह रहे हैं, और आप हमें चोर चो कहे जा रही है, ठीक है, तूने नहीं चुटाय होगा, लेकिन किसी चोर से तो लिया होगा ना तूने, क्या ऐए देखो, यह है वो शोय है, जा पलुख मेर्या तो है, मेरे ज़हां किन तुम्दलि नहीं चोर गही का, तुझे चोरे का हार दिया रही है, ही रही है था, हमें बात कर गया हो सारा समाल लेकर गया था, आरे क्या हां करे यह पर शड़े हों एपर घड़े अपरं, अदर जो फिले करेंद Conventionस के लासे कुज सो जो जा रिएका नरू किए दो करेंदोरू भाज़े हो भाज़े बाइस, हहाँ जाए खार रिया हू overflow भाज़े हका हो इमा बहम आद है आपसंजो रहे बसा बाती हो सुल्टान भाई यह गोड़ों पर पैसे लगाते लगाते गधे पर लगाने लगए तुबो दिया ना इसने सब शेर से हल चलाओगे तो किसान तो मरे गई भाई कैसान मानना तो दूर पेवर देखो साब के एसान अबापर किया था मुझ पर नहीं अपने साथ काम करने दो फिर देखो नुक्सान का पैसा दुगना वापस ने किया तो कहना तुझे क्या लगता है यह धंदा आम का बाग है कि चार पथर जेब में डाले और घुज गया है कोई भी धंदा आदमी की हिमत से बढ़ानी होता अब मत बता ही नहीं देखाए जाती है अब मत बता है सुल्टान, रोकिने, नहीं तो माटा देंगेंगें सेम् कष्थी लेरों से टक्राएगी, तो ही किनारे नसीब होंगे अई sushi इस एगते कि ओडिरी टेनारे षया अई कर दो आपीने गातना एक बगवान चुन लेना चुन लिया आप बोलो आप सही इंसान चुनने की नज़र रखते हो या नहीं क्या का तुने? कुछ नहीं आज के बाद तु सिर्फ भई बोलेगा जो मैं सुनना चाहता हूं चंद्रो चंद्रो इसे काम सिखाओ इसे काम सिखाओ इसे काम सिखाओ सुल्तान या आदमी चेड़ा लगता अपनी जीत प्यारिये साहब मुझसे बड़ी गलती हो गई शोय भी सुल्तान के गैर कानूनी रास्तों पर चलने लगाया मैं क्या करूं साहब कुछ समझ में नहीं आ रहा है गुफा में अंधेरा कितना ही हो खान किनारे पर रोशनी जरूर होती है शोय को अभी सुल्तान की चमक के आगे कुछ दिख नहीं रहा है जिस दिन चमक जाएगी अकल आ जाएगी और फिर हम में से यह है कुछ होने थोड़े देंगे उसे तुम चिंता मत करो मैं सब समालू मारू कुछ लोग कुछ लोग अपना बुरा वक्त पीछे छोड़ने के लिए बहुत तेज रफतार पकड़ लेते हैं शोय भी उनी में से एक था हर कंप्लेंट हर फाइल हर रिपोर्ट पर उसका नहाम आने लगा था तब मुझे लगा कि अपने खान का लड़का है तो शायद सुल्तान वर्दन पठान विष्णू और वर्गिस इन पांचा को खतम करने के लिए शोय मोहरा बन सकता है और यही मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी भूल थी कोईले की खान में मशाल से रोशनी करने चला था जारो तरफ आग लग गई अब यह लोखन का ताला है कोई खादी की जेब नहीं के ब्लेड मारा हो माल है अरे तु रुकना अपने को दो डाउड एयार एक मिरिट में बिना चावी की यह ताला कोई खोली नहीं सकता तु बेकार की बात करना बंद कर और सुन वो वायर दे यह वो वायर दे ना कि अधो om जोहिं मेर skills का सवाने तु कहांसे धप किवा यह तो इसे तु एक काम कर फेक दे इसको अपने में कोई काम नहीं है यार्र सका फेक दे यह घोडा एखोडा बड़े-बड़े सिंदी। के रेस हाँ जाते हैं इसके सामने इसके लगाम इसके हाथ में वे बावरुसी का एक मिरुट पर या तो बाजी बलट जाती है या खेलने बाला है खोड़े कर दो खोड़े करें जाविव अघटान है या जाविद भॉल ला है यार इसको शुड़ना यहां मैं यह उंओनी दुबआई है और वहां तो खदम न भादा जब मैं और यह सुल्तान मिर्जा के साथ कड़े होगे ना तो उसकी ताकट दुखनी हो जाएगी दुखनी आदमी शिराब पीने के बाद रोमेंटिक हो जाता है चांद तारों की बाते करता है और एक तुम हो कि फ्लेश बैक में चले जाते हो जो अपने बीते हुए कल से भागता है वो जिंदीगी की रेस कभी नहीं चीतता अब दो साल होगी मुझे तुम्हार साथ रोज शराब पीते हो रोज सुल्तान मिर्जा से मिर्जा गालिब बन जाते हो इंसान को वक्त के साथ बदलना चाहिए वक्त भी कां बदलता है सिफ कुसरता है तुम्हारे हाथ में होता तो तुम क्या बदलते तो मैं छोड के सब कुछ एक्स्क्यूज मी माम आटोग्रफ प्लीज थैंक्यू माम मैं हमेशा ऐसे अपने दिल के पास रखोंगा गल्ती से खर्च नहादा थैंक्यू सो मच ऐसे ही वटा हुआ हुआ हिंदस्तान तो टुकड़ों में अमीर ने हजार का नोट भाड़ दिया उसे कोई फरक नहीं पड़ा और गरीब ने तो आज तक हजार का नोट देखा ही नहीं होगा मेर बात से का इदिया है तुम्हारे उपर एक फिल्म बननी चाहिए बनने से पहले ही सूपर हिट है अब तो मुझसे एक्टिंग करवाओगी एक्टिंग किसे और से करवा लेंगे वने अलड का है ना, AMID. नए शूपरस्टार बट सूठ करेगा उसके अंखे भी तुम्हारी था है बहुत बोलती है खाना ओर काने? हम, यस क्हाना कैसा है? गरम थेरी थरह हमारा मतलब है बना कैसा है आपके नमकिन और तीखा तेरी तऱा तुम भी नहीं प्ता भी नीचलता है सच कहर Ausw están्क लड़कीत्त पुरी एं अधर सच कहो तो कहती है बना रहे हो और जब उनने बना नहीं तो उस बात को सच मान लीती है एक पात पूछें है बनाूगे तो नहीं हम पूशौ वो हार वाली बात दुबारा नहीं होगी ना दुबारा ना तो असार की बात करना ना मेरी हार की पुझे अबस चीतना है आगे बढ़ना है वो वो कली वो महला व काम सब छोड़ दीए जो पीछे किछ देते हैं काना तो खालो ने अगर लिया ताकि तुम से उस उस भीर भार मिने मिला बड़े तेख में तरफ यह ना लॉन सिल्क शट यह पदा कि अधर मेंगा है इस गर में तो इन वान है फोन है किते हरो में होता है क्या यह सब तब तरक्की कि सुल्टान मिर्जा के लिए काम कर रहा हूं मैं जानती इसका मतलब हां जानती हूं और हमें यह भी पता है कि उसका में कितना खत्रा है कि अरğender कृः चैनल को अपना पूरा प्रोग्रम मालम है जब धोडोल कि हो मनिया एकिनल के कान में पी उसेने मुता होगा एगनिल को पता है ना तो सारी सड़के खोड डाली होंगी उसने अरे वो अपनी गारी निकलने ही नहीं देगा तो क्या करें बर्धन के पैसे लुटा दें अरे अपने जो की माँ भीने एक होजा कि सुल्टान भाई आज जुक के सलाम करते हैं ना कल दूर सी खोड़ा अफिस जिस काम की जबान आपने दी थी पहले उसे खतम कर दो पिर जो हमारे खिला जबान चला रहा है उसे भी काट देंगे और यह दोनों काम मैं कर सकता हूं यह पर बंबे के सबी डॉप लोगा है बिल्डर्स क्रिकिडर्स हीरो हिरोंच मार भी खड़ा है तारू पी रहा है शोईब चलो ना वापस चलते इन बड़ी लोगों के बीच बहुत अजीब लग रहा है सुल्तान भाई ने बुलाया है खास बलाया मुझे उन्की पार्ट काम कदम होने से पहले ही पाटी मांग लिए भाई वो पच्पन से ही थोड़ा उल्टाओं काम पूरा नहीं हो आना तो सीधा करना मुझे आता है भाई वो पटे पाटी महोता है ना अचे लोग रिटर्न गिफ के मिना नीच जाते आज ये बड़े लोग भी नीच जाएंग क्या यार मरवाएगा क्या यार तो फिकर कोई करता है अपन भी बहुत आरूप हैंगे जो अंदर सब पी रहे हैं चलो आजा चलो ठीक प्राइब अच्छा एफ ये तु कोई महेंगा दर्जी पकाड़ना रियाना भावी जुसे कपड़े बनागर तेरा नक्षा अच्छा थे दिखना चाहिए तेसी बाते करें तुम्हार और ये कितनी पी रखें तुम्हें हाते ही शुर हो गए तो मैं क्या कोई टेंट कुर्सी वाला हूं जो सब लोगे जाने की बात पियोंगा शोएब आप से कुछ काम था लेकिन समझ में आ रहा है कैसे पूछो पूछो आपका फोटोग्राफर चाहिए फोटोग्रफर किस लिए कैना अजगल मेरा भी फोटो आने लग गया अग बार में लेकिन बहुत बेकार आ रहता है तुम सुल्टान की तरह बनना चाहते हो ना थोड़ा थोड़ा उनका स्टाइल पसंद मुझे वाद पाद ही पाद आपते पाद आमज़ा आपका मज़ा है ना कर दो कर दो कर दो कि तेरा शोय बच्छा काम कर रहा है निका कर ले मुश्किल है क्यों आजकल वहर कम आपको देख कर जो करता है यहां पे निका किया वह भी नहीं रुके का वंगर उससे पहले बाई इसकी बातों के कोई सिरपेर नहीं समझने की कोशिश भी मत करना काम हो अदा काम होगे बाट देखा तम यह अचानक जब मेरे बुलाने पर आये हैं तो मेरे बोलने पर जाएंगे भी अरे यह तो मेरे साथ की गाड़ी है इन्हें कोन रोकेगा सुल्तान और इसके चम्चों की गाडियों को बरावर चेक करेंगा एक होड़ो गेट एक होड़ो जल्दी कोड़ो करेंगे दो बुश्य चाहिए गारी मेरे साथ बैठेए भी आप मुझे अचे मेर की नहीं की तलाच लेनी ठीकी खूलो यह क्या बत्तम ही है आपको तब मेर होते वे भी स्मग्लर की पाट्टी से आपार है और बत्तमिस मुझे कह रहे हैं मुझे मेरी ट्यूटी करने तीजे प्रिक्की को लो तला अचिलो चलो ओनोट को लो गाला तो जटी चल लेई है कि प्रिक्की को लो जरो जल्दी परो जल लजडी करो, बहुत माल बाकी है आज तो मझा गिया जलुडी कर आज तो पुलिस वाले बनके एकदम चाह गए लिए शोय भाई आज पहली बार अबागी पर्दी काम आई है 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 अरे समालो उसमें घड़ी और ट्रांजिस्टर्स हैं अब होई मालो ठाने की जानी तेरे अंदर एक दूंगा शाले कुछ तूटा तो नहीं इसमें तो ठोटनेल समान ही नहीं पर यह पात सुल्टान भाय को हजम ने होगा आइगा कर दो अजगर की पकड़ से और सुल्तान के दिमाग से कोई नहीं बच सकता यह काम इस लड़के ने किया है बर्दन अबर मैं होता तो अल यहां पहुछता ही नहीं क्या सुल्तान तुम काम हाथ में लो और वो पूरा नहो यह मैं नहीं मान सकता यह तो माना होगे कि आज मेरा जनम दिन है आओ, केक काट दे अरे सुल्तान, पहले बताने का था ना में तेरे लिए अच्छा सा ग्रिप लेके आता था हां, बोल, बोल, क्या चाहिए तुझे, बोल माचिस है माचिस? यह ले ए सुल्तान, यह तुने क्या किया? हां, भागल हो गया है तु तु अरे, तेरे को मुनाफाज जादा दिखाई दे राया क्या? इस सा जाधा चाहिए तुझे, तु बोल, मैं देगा तेरे को बर्दन… मैं उन चीजों की स्मगलिंग करता हूँ जिनकी इजासत सरकार नहीं देती उन चीजों के नहीं जिनकी इचासत सभीर नहीं देता उस काम के बाद शोयव नहीं रुका उसका नया दिमाग, उसकी नहीं सोच उसे धंदे में काफी आगे ले गई उसने एम्बुलेंस में सोने की स्मगलिंग शुरू कर दी लोगों में भी उसका खौफ बढ़ता जा रहा था पर मैंने आखे बंद कर रखी थी क्योंकि शोयव सुल्टान के करीब आ रहा था शोयव को एक आदमी की तलाश थी मेरा खबरी जोनी के बीच रहे कर उने दोखा दे रहा था कुछ नहीं हो कर तो मेरे बाट्रिक जल्दी जल्दी पाट्रिक कि यह रूप गाड़ी में मरीज है थोड़ा अर्जेंट है अस्पदाल जाना है में जाने दो बाहर निकल सुना ना तुने जाने दे लगता है तुने नहीं सुना अब इस साले एंबूलेंस में सोना लेके जाते हो और गाड़ी में मरीज पुलिस को क्या बेवकूप समझ यह वह रुग है जल्वार निकल ड्राइवर जल गाड़ी कि ड्की कोल ओ तलाषी थे अफर्दी तलाषी लेनिहीं तुझा गाड़ी कि मैं तखाता हूं तुने खोले कोरा कोरा जैक कोछ थेक भी सता तला कॉम्स है आई खोला जल थेक के चिक कर देंदे और अचिक कर सुना पर अब आप अब आप आप शीज़ दुट्ट परम कोंजेनिटल हाट डिसीज अब इसमझा नहीं मतलब उनके दिल में छेद है अक्सर यह बेमारी बच्चों को मा के गर में ही लग जाती है बच्वन में ही पता लग जाता है तो हब इस बेमारी का कोई इलाज नहीं है बस कुछ और साथ कि अब सॉरी अब रेली सॉरी जितना हो सके उतना खयाल रखी आप उनसे मिल सकते हैं कि अगे कि अगे कि अगे कि अगे कि अगे कि कि अगे कि अगे किअ कि अगे कि अगे जिन्दगी बेवफा है ये माना मगल छोड़कर राह में जाओगे तुम अगल छीनना मूगा मैं आस्मा से तुम्हे सुना होगा ना ये दो दिलों का नगल तु तेल ने बंबई का और बंबई मेरी महभूबा तुच्से मैं बहुत कुछ सीखा है हवेशा तेरी लेहरो की तरह चलाओ बेपाक ना किसी की सुनी ना किसी की चलने थी परगरती ये हुई के मेरा प्यार थोड़ा सब बढ़ गयागी अब तो ही पता किसे दिल से लगा हूँ तु धन्दा छोड़ने की बात कर रहा है बंबई ने मुझे जो कुछ दिया है सब की आवाज खुल जाएगी खतम इजद खतम कानों नमारे पीछे इन चीज़ों को काबू वे रखने के लिए तंदा नहीं दिमाग चाहिए मैं अपने जिंदिकी का तरीका बदलने जा रहा हूँ तेवर नहीं आज फिर मैं बख रहा हमेशे मेली भाई सलाम सलाम भाई यह बचारी इतना नहीं नाची होगी कि वेसमे शराब थी तो अब इतना क्यों गूम रही है भाई हम तो बस यूँ खेल रहता है तो खेल भाई अगर आप नहीं मिलते तो मैं मिट्टी में मिल जाता जब तक नालो ना केलनी लगती हर गोड़ा खचरी लगता है इस घोड़े के लगाम जब तक आपके हाथ में नहीं रुकेगर ना बैठेगा तो कान से नहीं तिमाग से सुन मैं दिल्ली जा रहाँ मुझे आने में थोड़ा वक्त लगेगा तब तक यहां का धंदा तू संभालेगा और याद रखना नहीं यह विरासत है और नहीं कहरात कोशिश करूंगा इस बार शेकाइद का मौका नदो अगा मौका मिलेगा भी नहीं अगा मिलेगा भी नहीं अगा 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 सुर्टार नें शैर को पांच लोगों में पाट लें सुल्था ने शैर को पांच लोगों में पाज जो पाट इया शैर है अध़ओ पति तू पीने के बाद कुछभी भोलत है मजाग नहीं, जावद. इस शहर को चलाने के लिए सिर्फ दो लोग जाहिए. सुल्तान और मैं. बागी पांडू सब बनवास चाहेंगे. तु करना क्या चाहता है? इसे चूमना चाहता हूं. पाहों में भरना चाहता हूं, खेलना चाहता हूं. वो सब करना चाहता हूं, जो मजे उपर तक लेके जाए. सुल्तान से भी ज्यादा उपर? उससे उपर नहीं तो उससे कम भी नहीं. लोग सुल्तान को स्मग्लर केके बुलाते हैं. सुल्तान मुझे डॉन केकर बुलाएगा. और मुझे अपने कले से लगा लेगा. मेरी नजर से देख जाविद, ऐसा लगता है किसी और की मैबूबा अपनी मुठी में आ गई हो. मुठी खुल गई, तो मैबूबा हाथ से निकल जाएगी. इससे मसल दूँगा, लेकि निकलने निदूँगा. और कितना टाइम लगेगा? मंत्री जी थोड़े व्यस्त है, मिलेंगे, थोड़ा रुकना पड़ेगा. शोहब भाई एक काम है, जो सिर्फ आप ही कर सकते हैं. मुझे अपने भाई को मरवाना है. काम खतम होने के बाद मेरा आदमी तुम्हे यह सुपारी का तुकड़ा दे देगा. चोड़ के देख लेना, और माल देते ना. काम होतो जाएगा. अब सुपारी लिए तो चुनानी लगाऊंगे. प्रेमानी लिए सुपारी काम डी है. अचे लिए सुपारी को यह सुपारी क को तॉकbodोच. अथा नाँ अजए किया देते हैं? अजए हुवातानी ≈ यह पहली सीडी है जाविद। देखना सुल्तान के लोटने से पहले मैं इस पांच लाग को पचास पके से पदलता हूं। सर, सुल्तान साहब आपसे मिलने के लिए रोज आ रहे हैं। क्या जबाब तू। मैं कौन हूं। क्राय मंत्री। और वो ? बंबई का एक मामूली गुंडा। उसे क्या लगता है क्या हम उसके लिए अबेकार वैठे हुआ है। बैठाने दो उसे। शराप बेशने के लिए कोई मंतर नहीं पढ़ने पड़ते हैं। जो से वर्धन जानता है। ये काम इतना असाने की चंदरू भी कर सकता है। आज से अपनी भट्टी होगी। अपना मुनाफ़ा। ए! कालिया को बुला। सुल्तान भाई हम सबको भट्टी में डाल देंगे। तु जानता है कि कालिया के नाम से कितना तब जाते हैं। एक पैसे का भरोसानियों ने कालिया पर। उनका भरोसा मुझ पर है। इसलिए अपनी कुर्सी पर मुझे बिठा है। जो बोला है वो कर। दिमाग निये तो मच चला। सुना है सुल्तान मिर्जा के नाम से पूरी बंबई कापती है। लेकिन ये तो यहां बेकी बिल्ली बन के बैठा है। ऐसा है। एक दिन जब ये बिल्ली पंजा मारेगी ना अंदर जो गंजा बैठा है। चुहे की दरा बिल ढूंड़ता फिरेगा। क्या बात है बड़ा खतरनाक आदमी है तो हलके में मतले चुब रहा है। गंचलाना बहुत आसान है। लेकिन उसको सामाल के रखना बहुत मुश्किल है। हमारे धंदे में आज तक किसी ने इसको इस्तमाल नहीं किया है। वक्त तेजी से बदल रहा है। अगर धंदा शांती से करना है तो धमाके तो करना ही पड़ेंगे। ठीक, तो सुल्तान के आने तक रुक जाओ। अगर मैं रुक गया तो दुनिया आगे निकल जाएगी। बर्दन और पठान ये लोग बाजी मार जाएगे। वो लोग हमारे दुश्मन नहीं है शुएब। दंदे में कोई किसी का दोस्त नहीं होता बैट्रिक। आपके खराटे भी आपके भार्शन की तरह हैं। लंबे लंबे। तुम? तुम यहां कैसे है? मंत्री, अभी तक हम इतने मामूली भी नहीं हुए कि कहीं पहुचना चाहे और कोई रोग ले। क्या बतमीजी है ये? मेरा मतलब है कि क्या चाहिए तुम्हे? खादी, के मत बलो। यह मुम्किन नहीं है। आजकल सरकार नई पार्टी बनाने की अनुमती नहीं दे रही। जब से होश समवाला है, मैंने काम ही वही किया है जिसके अनुमती सरकार नहीं देती। अगर आनुमती दे ले, तो सरकार को क्या मिलेगा। सुल्तान मिर्जा का नाम ही काफी है। सामने वाले की समानत सब तो जाएगी। मुझे शराब के एक एक बोतल जाहिए जो शोईब की पट्टी में से निकली है। और सारी शराब गटर में बहात हो। किसी को कानो कान खबर नहीं होनी चाहिए कि पुलिस का काम है। आप सारी सबूत मिटाना चाहते हैं सर। इससे तो शोईब का हुसला और बढ़ जाएगा। कालिया बैयन दे चुका है। बारा लोग मर गए उसकी शराब को पी करें। हम शोईब को गिरफतार क्यों नहीं करें। क्या होगा उसे। दारा को सुल्तान ने मारा था ना। क्या होगा। तस मिरट में चूट के चला गया। यभी चूट जाएगा। इन सालों के पबिसिटी एजेंट बन कर रहे गए। हम इने गरफतार करते हैं और इसाले रहा हो जाते हैं। मतलब हमारा सारा काम इनके कारणामों पे परदा डालने के लिए है। इनको तुम्हें ऐसा तोड़ूँगा कि फिर कभी जुड नहीं पाएंगे। इनकी ताकत इनकी एकता में है। एक बार यह मुठी खुल गई तो सब की गरदन हमारा हम में आ जाएगी। पर यो मुठी खुलेगा कौन। यही शोहेब इसके कार नामों पे आज हम परदा डाल रहे हैं। लेकिन वह सुल्तान का काशा है। हो किसी का खास नहीं है। लेकिन वह सुल्तान के खिलाफ क्यों जाएगा। उसके कदम तो सुल्तान के खिलाफ कब के बढ़ चुके हैं। समझा नहीं। सुल्ताने चाहे काम कितने गंदे कियां उसने कभी शेहर गंदा नहीं किया। उसने समुंदर पर राज किया है इसलिए आज भी लोग सडकों पर महफूज हैं। लेकिन शोयब ने तो सारे असूलों की पोटली बना कर समंदर में भादी। अब जब दो ट्रेन एक ही पट्री पर आमने सामने होंगी तो ठकर तो होगी। पर हान उकसान भी उसी का जादा होगा जो धीरे चल रही और पॉरानी हो चुकी है। मुझे ट्रेन की परवा नहीं है। मुझे पट्रियां साफची है। पर शोयब तो खान का खान का बेटा है ना। अब किसी ना किसी को तो खुरबानी देनी पड़ेगी। जो ब इस तर पर जबान देते हैं वो अकसर बदल जाते हैं। मेरा ऐसा बलगया। तेरे डांस में भी दम है और रुमांस में भी। चिपक की रहना। हिरोएन बना दूँगा। वो आने में इतने दिल लगाती है भाई। सरकारी काम वालू है ना। मुंतरी ने हमारे इलाके में राली रखी है। अब देखना अपनी गाड़े के उपर भी लाल बत्ती घुमेगी। यहाइज कोई पर आखना धाया। तु अखने तु मेरा बापिस कर तेरी बनाय हुई जहरी लिष्णाभ बीकर मर गया मेरा बेटा मर गया। तु ने वाराई उसे तु ने कभी चाहिड़ी नहीं पाएगा तु शिलिए तेरे उपर पूदी नर्यक पे जाएगा तू बाहर सिंगाने काफी दिर से इंतिजार कर रहा है आदमी दभी बड़ा बनता है जब बड़े लोग इसे मिलने का इंतिजार करें जा दो मिरिट के बाद भीज दिनों से इससे पहले कि मैं तेरी आखें हमेशा के लिए बंद कर दूँ अपने सारे धंदे बंद कर दे पेरे जैसे कपड़े पेनके तू सुल्तान मिर्जा तिक तो सकता है लेकिन बंद नहीं सकता पत्रिक शेयर साफजी शोइब बस करो और मत बियो हाथ हाथ नी उठाना जहीए था बच्पन में अबबा ने मुझ पे हाथ उठा के मुझे उनके खिलाफ कर दिया था ना तो अब मैं बच्चा हूँ ना सुल्तान मिरा बघा मुझे लगा बअब से जादा मेरी सद करता है इसलिए उस पितंदा चोड़ा लेकिन उसके फित्रत में दोका है बअब को तोका दिया मुझे दोका दिया मुम्तास को दोका देगा कर एक तरे शेयर को दोका देगा 였ta मेरी थी मैं सोचा था हम दोनों मिलबाट के राज कर लेंगे लेकिन राजा सिर्फ एक हो सकता है मैंने उसे अपना सेपाही बनाया वो शेहर का राजा बनने चला है इस शेहर पे सुल्तान का नाम ने लिखा है कि वो जो जाएगा वैसे होगा और बनने चाना का नियुक है इस का मतलब इस रास्ते पर इतना अगे निकुल चुका है कि उसे रोकना नमउंकिन है शोएब, कि आगे बढ़ने से पहले सोच लो, कहीं यह रास्ता गलत तो नहीं? यह रास्ता भी मिला है, यह फैस्टा भी मिला है और यह शेर भी मेरा होगा, समझी? क्या हो गया तुम्हें, शोएब? धर लग रहा है हमें, कैसी बाते कर रहा हैं तुम्हें? हम सुचते थे तुम सबसे अलग हूँ पर आब हमें लगते हैं तुम्हें जानते ही नहीं है कौन हो तुम शुए पॉनी बात के जवाद दे दिया तो तुम्हारा सवाल बुरा मांचाएगा बस बहुत हो गया सवाल जवाब अब देखना यह कि हांक मिला के बात करता है या पीट पीचे बाहर रात की सुच बहुत काली होती है जाकर सोचाओ तुम जाकती रहना मुझे नहीं नहीं आए तो वापस तुमारे पास ही होंगा सुसकान भाई कहां जारे हम चलते ना साथ में अपक्रेछ नवकातblackार कारी प्रूह प्रेशे का प्रब आर्व के तुस्तान में जरीक्त संध्दार्व लेक्पने संध्दार्व प्रह वाई वहाए अंधर आजाओ तो तो दुश्मन है दोस्त ने हाथ उठाया है दुश्मन बढ़ा रहा है सोचो मत बैठ जाओ सुल्टान तुम्हारा रफ्तार से डर गया है उसको मालूम है कि तुम अपना रास्ता खुद बनाएगा इसलिए तुम्हारा हिम्मत को बढ़ाने की वजाए वो तुमको दबाना चाहता है वो बदलाव से डरता है अगर हमें आगे बढ़ना है तो सुल्टान को रास्ते से हटाना होगा एसला तुम्हारा है याद रखना जो वक्त से हाथ नहीं मिला था वो वक्त गुजर जाने के बाद अपना सिर पकड़ के रोता है सुल्टान को मौत भी सुल्टान वाली देंगे कल उसकी रैली है लेकिन वापे शौर नहीं मातम की खामुशी होगी लेकिन याद रहे अगर सुल्टान बच गया तो हम सब खत्म अबू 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 दर्रासक मुम्तास बिटक क्या हुआ अबू सुल्तान को मारने के लिए अब कुछ कीजिए रोकियों हमें बहुत डल लग रहा है तुम घर जाओ मैं कुछ करता हूं कि अगर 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 तुमने सरकार में आने की सोची और सरकार ने भी गलत काम शुरू कर दिया तुम जैसे को शामिल करके जब दोस्त बना के काम हो सकता है अग्निल सहाब तो फिर दुश्मन क्यों बनाए आज मैंने सरकार को भी दोस्त बना लिया अगर ये गलत काम बंद नहीं किये ना तो ये नया दोस्ती तुमें सबसे बारी बढ़ने वाला है कि आदमें हालाद बेगाड़ने के लिए बूरे काम नहीं करता है आवालाद सुधरने के लिए करता है क्या्यव के इन हाला वे कि अपने हालाद सुधार में के लिए बुरे काम शुरु करते हर में गलत काम ना करें इसलिए किसी ने किसी को सिलतान मेर्जा है कुछ लोगों की मदद करके तुम्हे लगता है कि तुम मसीह बन गए हमारी पार्टी ने आपी के एक हमदर्द को चुना है और वो है सुल्तान मिर्दा जवाब मिलगे ने जाओ यह कोई और सवार है मिलगे मैं जब बच्पन में भाशन सुनता था तो सोचता था नेता को पत्थर मारूँ और भाग जाओ लाउड स्पीकर की आवास सुनकर कभी अमीरों ने जमघट नहीं लगी गरीब ही हमेशा केशे चले आते यह सोचके की आज उनके मक्तब की बात हो लेकिन आच तक कुछ नहीं है वो बोलकर चुप हो गए और हम चिलना दिरे गे सुल्तान को यही मारने का प्लाइन है क्या है कौन है कि शोहिब सुल्तान पीछे नहीं अटेगा शोहिब को ही रोकना पड़ेगा शोहिब तुम जाके वहां डैस के सामने खड़े रहो और अपने आंके खुली रखना तुम अपने आदमें के पीछे आजादी तो सिर्व अमीरों को मिली है वाकी सब आज भी गुलाब पहले अंग्रेजों के थे अब गरीबी किया हर किताब की किस्वत में लाइबली नहीं होती है कुछ किताब और खबाड़ी की दुकादे में बिखती है हम सब उन के ताबों में से पूर देर साथ और पूर पूर अज तक आप लोगों ने मेरे यहां फर्याद तब की जब आपकी किसी ने ना सुना ना पुलिस ने ना सरकार ना उन सब के बाद आप मेरे पास आप लेकिन आप सबसे पहले सबसे पहले मेरे पास आप अम्मे मुझे पिस्टॉल चाहिए गर पे है ना बिटा अम्मे मुझे वो चाहिए मैं अपने काम करने का तरीका बदल रहा हूं तेवर नहीं सबस्क्त जयाओ जगाँ सील दो इस जाए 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 ज़ाए तो जा अफ डल जाए जो लोग है दोनों इजिए लिए जब तक शोइब है हिर दोनों पकड़ा गया ठाट फेल अब सुल्टान को धरन नीबर सकता आरु अंधा! मैं आया यहां आपने लिए जरूर था लेकिन अब लगता है जब तक आप लोगों के सपने पूरे नहीं होते मुझे भी नहीं आई लुझे जोर में लगता है दोह मैं है जशोचे की बुझे जखंब का जब सुलता है कि आपा, सुलता है यह conservationिouch!! लिएना गलाです लगना!! लगना लवना łया लगाि लगना लगनान!!! लगना Chief camar Nigra लगना लगना बहारा, बहारा, बहारा! बहारा, बहारा, बहारा! Nein! क्यों बहुआ बहुआ! क्यो!!! करेंबलेफ! करेंपलेफ! आज बंबई तबाह हो गया है वो बंबई जो सुल्तान की महभूबा थी जिसे शोएब अपने काबू में रखना चाहता था और मैं महफूस सही और गलत के बीद चुनना असान है लेकिन तो गलत लोगों में से एक चुनना बहुत मुश्किल और ही मैं चुप गया माफिया के ली जिम्मेवार नहीं है शोएब को बनाने में पुलिस भी उतनी ही गुनेगार है और आज अठारा साल बाद वो इतनी दूर निकल गया है कि उस तक पहुँचना भी नमुम्किन है हिंदुस्तान में ना रहकर भी हो पंबई पर राज करता है अरिच वो भी है चो कि और आजूर में डाज करता है अरह से लेडिया में जो दो अब अच्छान को अच्छान का अच्छान के पर आप अज़ एक मुझे तो यकीन ही निहीं हो रहा हुआ आए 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 डूंट बलीव इट यू विल है व बिलीव इस विपना को रेज़ में तुम्हें गाते हुए सुना और मेरे दिल ने ये कहा कि इस हीरे को तराशना चाहिए मैं तुम्हें सिखाऊंगा सिखोगी सर लेकिन आपकी फीज क्या कहा फीज वो तो मैं ज़रूर लूँगा चांती हो मेरी फीज क्या है रोजाना एक कप गर्मा गरम कॉफी मुझे मन्जूर है ज्सकी भीज अरह हो दो आहिए क्या हमरा शो ऱनुब कर दो दो हाँ लाला, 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 थीक तो हो ना हाँ यार कुछ नहीं ऐसे चक्कर आ गया था डॉक्टर अंकल को दिखाए अरे नहीं यार मामूल इसी बात है तू भी चल गेम करते हैं शो हाँ हाँ अभी हार रहा है तो चले डॉक्टर अंकल के बाद अच्छा शुएता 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 मुबारक शुएता पूरा और लोगों से खचा खच बरा हुआ है हाँस फूल लेकिन मुझे तो अभी तक कोई जानता ही नहीं हाँस फूल कैसे हो सकता है इतना भी नहीं समझी थोड़े बहुत तेरे चाने आले बाकी सा मेरे कदरदान अरे कभी तो फेकना बनकर एक्सक्यूज मी आप में से शुएता जी कौन है मैं हूँ लीजी ये फूल आपके लिए आहां थैंक यू ओके मैंड़ देखो तो किसका है गुड़ लक श्वेता शुब कामनाओं के साथ तुम्हारा शुब चिन तक कमाल है गाना सुनने से पहले ही फिदा हो गया देखने के बाद क्या होगा लगता है कोई खास फैन है सब मुझे आशरवाद दिजीए आपर की वेजये से में य gün देख रही हूँ है आपकी वो ज्री है वो इसाओ अकर श्वेता वह ज्वेज条 कि मैं हो सक्ता हूं कि युह लेकिन तुम्हें परकर ने वाला पार कि मैंने कोई और है कोई और है कौन है यह तुम्हेंस स्रीत य लेकिन वो जो भी है, तुम्हारा वेल विशर, तुम्हारा शुब चिंतक है। शुब चिंतक? हलो? हलो श्वेता, रोहित बोल रहा हूं ओ रोहित? अरे तुम हो कहा? आज दो दिन से मैं पागलों की तरह ढूंड रहा हूं तुम्हें I'm sorry, कल मैं recording में थी, मुझे time ही नहीं मिला अरे ये तुम्हारी उमर काम में नहीं, प्यार में busy होनी की है चलो बोलो कहा मिलोगी आज? Impossible, मैं तु तुम्हें और अर्तालीस घंटे तक नहीं मिल सकती दो दिन? नहीं, मैं तु तुम्हें देखे बगेर अब एक भी दे नहीं रह सकता हूं समझी? जब सारी दुन्या सोरी होगी न, including your great brother तब तुम्हारा ये पागल प्रेमी तुम्हें मिलने आएगा रात के बारा बजे अच्छा? बहिया से हजामत करवानी है वैसे, I challenge you I accept the challenge कर दो अच्छा यफ फ्टॉषाए दोट राइच आ यूड़ाए राइचा यूम्ट। फो पाल्डब टुषाए यूम्ट यूम्ट आख बाइचारााइचारा राइचाराइचार राária यूम्ट। कौन हो पहले बताओ तुम कौन हो मैं चोर हूँ दिखने में तु बहुत शरीफ लगते हो प्लोरी करते शर्म में आती खासने पर तुमने बताने के तुम कोन हो ह हुमyszकर कर तुम यसार का माली को तुम इस 그리 के माली को तुम इस तुम इस यग्याय का बात कर हुगा को तुम जशे qore आत में कैसे याएंगे लों लेकिन झॉकोन है dubbed वा हैं क्लूरी देखते हूँ जा चोड़ी करता है आप चाल चाल यह तुछ सफाया करतेगा अरे तू क्या देखेगा उसे तुम दोनों को मैं देख सूँगा चोर-चोर महसेर भाई अरे छोड़ना छोटे भाई तुम तो लुटवात लोगे मुझे अरे अरे मैं मैं क्या करता चलती बल मैं मैं C.I.A. C.I.A. क्या है C.I.A. चोर इंचेलिजन्स एजन्सी अरे बैग में चाहे नहीं बढ़ाओगा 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 यू बढ़ादी अपने पार्टनर को वो चोड़े तुम मुझे क्यों पकड़े लिया आरे देखते हैं अभी देखते हैं क्या हो रहा है श्वेता देखी मेरी बादुरी आज मैंने तो दो चोड़ो को एक साथ पकड़ा एक तो भाग गया लेकिन मैंने उसके साथी को पकड़ लिया जाओ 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 जल्दी पुलिस को फोन करो ये भाया भाया को क्यों परेशान करती हो उन्हें सोने दो रोहत यही मेरी शेकर भाया है पाया अरे रुक रुको भाई रुको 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 यही है रोहित रात के बारा बजे के टेलेफोन वाले श्रीमान रोहित कुमार जी अब ज़र सर तो उठाइए ज़रा देखिये तो दे भाई यह माजरा क्या है कभी तुम अंधे बिखारी बनके नजर आते हो कभी चोर के रूप में आते हो शेखर भया भोले ना पने पार्विती को पाने के लिए ना जाने कितने रूप दरे थे याद है ना मैंने तो सिर्फ दोई रूप दरे यह तो बड़े धार्मिक भी है अच्छा तो अब एक काम क कि दुटीज आप के तीश्रा रूप धरने के लिए तैयार हो जाई है कौण सा दू लेका अ आझाए की अथ है तेर यार बना है दुलहा और फूल खिले है दिल के अब तेरी भी शादी हो जाए दूआ करे हम मिल के अरे रोहित ये क्या मजाख ये ओफिस है कोई घर नहीं तू है जब बॉस मेरा तो मुझको कैसा डर चाहे हो ये ओफिस तेरा चाहे हो ये घर अरे मगर हुआ क्या मेरे होने वाले साले ने हरी जंडी दिखा दी इतनी अच्छी खबर सुना कर तुने तो मुझे खुश कर दिया वह तो ठीक है लेकिन तुम मुझे कब खुश कर रहे हो यार मैं मैं बहुत जल्द लगता है आपने अभी तक अपनी जानेमन को अपने प्य आपको तखली परने के कोई दर होती है मैं खुदी कह दूँगा लेकिन काप हुआ क्या हुआ गॉराब अगॉराब जब लुटाएग है क्या हुआ गॉराब ऑछा गॉराब नफ्सक्टित अग्वाग तब आगॉराब गुद नाइट इस टाइए बेटे रुखो नाश्ता तो करके जाओ नहीं माम मैं जल्दी में हूँ यह सब क्या है इतनी सारी दवाईया क्यों मैं तुम से कुछ पूछ रहा हूँ गोयल तुम जवाद क्यों नहीं देते तुम्हारी ये खामोशी किसी तूफान का अंदेशा दे रही है ये मत भूलो गोयल कि तुम सिर्फ एक डॉक्टर ही नहीं मेरे दोस्त भी हो मतन डूंट वरी गोयल आज भी मुझ में कड़वे से कड़वा सच सुनने की हिम्मत है तो सच सच बताओ किस बीमारी का इलाज कर रहा हो तुम गोरफ को ब्रेन ट्यूमर है कर दो ब्रेन कर दो ब्रेन कर दो ब्रेन कर दो ब्रेन कर दो कर दो कर दो कर दो यह ब्रेन कर दो ब्रेन चल्ड़ेस बड़ाइस कि हमादन में गोयल बोल रहा हूं हां गोयल क्या गवा अमेरिका में डॉक्टर जॉन्स लेटर से मेरी बात नहीं हो पाई है क्योंकि वो वर्ल्ड कॉंफरेंस के लिए अस्ट्रेलिया गए मैंने मेसेच छोड़ा है कि जैसे ही वो लॉटें अर्जेंटली मुझे मारे मेरे मुझे कुछ नहीं है ये वारे मं अपाम से कुछ मत कहना डाग आद मैं कोशिश करणा बेटे तुझे है याद है बच्पन में एक दफाक तेरा एक खिरोना ठूट गया था तू भागा भागा मेरे पास आया कि पापा इसको जोड़ दीजे फरना मां को पता कर जाएगा और वो मुझे बहुत डान देंगी मैंने उसे जोड़ दिया और आज तक तेरी मां को पता नहीं चला मगर बेटे अब मैं बुढ़ा होने लगाओं और मेरी नजरें में कमजोर होने लगी अब तेरी मां को पता चल गया तो मुझे माफ कर देना माफ कर देना वैसे मां और भगवान से कुछ नहीं जिपता कर देना लीटा मेरे खेलाओने को तूटने से बचा लीजिए बचा लीजिए अगवार पे भरुशा रखो वारब गवारब गवारब क्या बात है टूनी बड़ी बेचयन लग रहे हो आव बैटने ने अपन इदर बैटने को ने आया आपन जाने के बास्ते आया है आपन खाली बोलने को आया की गुडबाई इतने जल्दी जाना चाते हो टूनी मेरी बात को समझो पता नहीं तुम्हारी कौन सी मुलाकात श्वेता के लिए सौगात बन जाए और उसकी आवाज वापस लोटा है अगर तुम्हारी श्वेता का वाज वापस आने को होता तो तभी चाजाता जब उसने आप उनको पहली बार रोट पे देखा था उस टाइम पre आसकता था जब उसने आप उनको हिल्टिन के पास देखा था और तबीच भी आसकता था जब उस्ने आप उनको होटेल में देखा था और फॉलो किया लेकिन आच्छ नहीं ना यार अगर इतनी इच बाहर आप उनको देखने के बाद उसका आवाज वापस नहीं आया तो आम सॉरी गॉर्फ साब तुम्हारी श्वयत्ता का आवाज कभी वापस नहीं आया अधा मत काऊ तो नी देख मिस्टर गॉर्फ अब उनसे जितना हो सका उतना किया तुम्हारे ले और तुम्हारी श्वयत्ता के अभी आप उन एक सेकंड में इदर ने ठेलेगा गुडबाई टोनी टोनी मेरी बात सुनो टोनी टोनी प्लीज मेरी बात सुनो टोनी टोनी रोहित रोहित मेरे बच्चे मेरे लाल कहाँ चला गया था इतने दिरों तक तु अपनी माँ को बेसारा अकेला छोड़के कहाँ चला गया था बटा तु इतना कठोर हो गया कि तुझे एक बार भी अपनी बुड़ी मा की याद नहीं आई लेकिन मुझे मालूम था एक नई दिन मेरा बेटा दरूर वापस आएगा अरे इसी विश्वास की डोर को पकड़ करतो तेरी माह ने अपनी सासों की डोर को टूटने नहीं दिया बेटा काइक को खाली भी फोकट में अपने बेजा आ अपन रोहित नहीं तोनी है समझा क्या तोनी ब्रिगैंजा जूट बोल रहा है तू अपनी मा के साथ इस उमर में मजा कर रहे तू नहीं बेटा अपने माँ से ऐसा मजा मत कर न चैनल ने की तू मेरे आंखों का नूर है कै रोहिद रोहिद रुक्षा रुक्षा मेरे बच्चे यह नहीं रुखेगा माजी क्योंके यह आपका बेटा नहीं है अगर बेटा होता तो बार बार आपको अपने मा होने का सबूत ना देना पड़ता हूं है झाल झाल क्या चे तुम्हें कौन हो तुम हाँ गुंगी हो क्या तुम कहना क्या चाहती हो कुछ समझ भी ने आ रहा है मुझे माडम तुमको कोई गलास तैनी हुआ है आपुने नहीं है क्या करिया तुम माडम तुमको कितनी बढ़ बोला की आपुने नहीं है नहीं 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 बहुत हो गया माडम अब निकलो याँ से I said get out I said get out कि अप्ट प्ट जे शुटा के इलाज के लिए तुम्हें या मुँ भागी कि मत पर लाया गया उसे धक्या मारका निकाल देगी तुम्हारी हिम्माद किसे हुई एक गौरस हाप चास्ती चिलाने का नहीं उस लड़की ने जो हरकत किया अपन क्या कोई भी बर्दाश्ट ने क देख तुम्हारा लव है तुम्हारी फैंसी है ना तो अपन का गड़ा क्यू बढ़ता है बहुत सी छोक्री लोग आया और गया लेकिन टोनी ने किसी को घास नहीं डाला समया क्या तुम्हारी उन लड़कियों में और श्वेता में बहुत पर एड़ वो तुम्हें टोनी स सुच्छती का हाँ अब अब अने ऐसा नहीं करता तो क्या करता तुम्हें इस बोलो गणाशाब अब जो हो गया अब अब उनका जान छोड़ो यार अब अब उन्हें एक मिनिट भी ठेरने काने है यह लोग टिकेट और चले जाओ यहां से अब मैं तुम्हें एक मिनिट य Get out, I say Get out, Get out Gogh-Sap, Gogh-Sap, क्या होगा तुम्हें? Gogh-Sap, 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 Gogh-Sap Gogh-Don-WUl मेने कितनी बात समझाया, ऐसलिए बी कि दोक्तर अंकल से शेकव करा लो लेकिन है मिस्टर टोनी ब्रगेंजा उर्फ रोहित मलोत्रा मान गये दोस्त जिसे मां की ममता नहीं तोड सकी जिसे उसका प्यार नहीं तोड सका वो ढूटा तो एक दोस्त की दोस्ति के आगे लोग तो अपनों के लिए जीते हैं और तुम अपनों के लिए मर गए क्या मैं पूछ सकता हूं ये सब करने की क्या मजबूरी थी मेरे पास और कोई रास्ता नहीं था मैं अपने दोस्त के खातिर मजबूर था वो दोस्त जिसने मुझे उस वक सहारा दिया जब मैं भुका प्यासा नौकरी की तालाश में भटक रहा था वो दोस्त जिसने मेरे घर को निलाम होने से बचा लिया वो दोस्त जिसने मेरी मा के बैते हुए आंसों पुचे वो दोस्त जिसने अपनी प्यार की कुर्बानी देकर अपने दोस्त का घर बसाना चाहा ये तुम किसकी बात कर रहे हो तुम्हारी गौरव तुम्हारी श्वेत तुम्हें यह सबकरोंता को बून नहीं हो इस व्यूसरे से आफ्ताब मनने वाले कोई और नहीं तुम्हों है यू आप मैन बेहाइंड असस्तेस ये सब जूठ है ये सच है को यह शुथ नहीं सरे तुम्हों तुम्हें ये सब का सुड़ित है तुम जब पहली बार गुल्दस्ता लेकर श्वेता से मिलने आये तो मैंने तुम्हें जाते हुए देख लिया था और जब मुझे तुम्हारे प्यार के बारे में मालूम हुआ तो मैंने सुचा कि श्वेता की प्यार का अगर कोई असली हक्तार है तो तुम ही हो कि यही सोचकर मैंने फैसला किया कि बोल किसको अटकाना है और किसको लटकाना है हां मुझे और इस तरह रोहत हमेशा हमेशा के लिए मर गया और पैदा हुआ टोनी टोनी ब्रिद्यान्थ लेकिन तुमारी दोस्ती ने तुमारे प्यार ने मरे हुए रोहत को फिर से जिन्दा कर दिया मगर गौरफ रोहत दुनिया के नजरों में मरा रहे इसी में सबकी बलाई है नहीं रोहत सबकी बलाई तो इसमें है कि रोहत जिन्दा रहे एक मा को उसका बेटा मिल जाएगा श्वेता को उसका प्यार मिल जाएगा और मुझे मेरा दोस्त श्वेता को तुम मैंने चाहा है लेकिन उसकी चाहत है तो तुम्हारे लिए उसकी सारी खुशियां है तो तुम्हारे लिए उसके सारे सपने हैं तो तुम्हारे लिए रोहिश्वता के खामोश लबों पर आज भी सिर्फ तुम्हारा नाम है आज उसका ये शुप्चिन तक उसे उसका प्यार लोटाना चाहता है चलो मेरे दोस्ट तेर मत करो तुम्हें मेरे दोस्ती की कसिन अपना साथ यहीं तक था मेरे दोस्त अल्ट बेस्ट अपना साथ यहीं तक प्यार लोटाना चाहता है अपना साथ यहीं तक प्यार लोटाना चाहता है तुम्हें मेरी बात सुनने पड़ेगी यह क्या हो रहा है कौन हो तुम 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 जिंदा हो तो फिर अब तक कहा थे यहीं तुम्हें समझाने आया था आप लोगों कि मेरी क्या मजबूरी थी और यह है जो मेरी बात सुनने को तयार ही नहीं है कि शेकर भाया कि सिर्फ एक बार मुझे अपनी सफाई में कुछ बोलने का मौका तो दीजिए रोहित तुने बहुत देर कर दी बहुत देर कर दी श्वेता तो आप किसी और की अमानत है उसकी तो मंगनी भी हो चुकी है गौरफ से, उसने मुझे सब कुछ बता दिया है, मैं मानता हूँ कि मैं श्वयत्ता का मुझरिम हूँ, एक ऐसा मुझरिम जिसने अपने हाथों से अपने ही प्यार का गरा गोप दिया, लेकिन मैं मजबूर था, किसी के सच्चे प्यार, किसी की सच्ची दोस्ती के आगे मैंने मौद का भाहना मनाया, श्वयत्ता और गौरफ की जिंदगी से दूर, और दूर चला गया, क्यूंकि मैं उन दोनों को खुश देखना चाहता था, और फिर अचानक मैंने एक दिन, पुराने अख़वार में न्यूस पड़ी कि श्वयत्ता ने अपनी आवाज खो दी मुझे लगा, कहीं मुझसे तो गल्ती नहीं हुई, मुझसे रहा ने गया यही देखने के लिए मैं यहां आया, और मैंने देखा श्वयत्ता और गौरफ को खुश देखकर मैंने फिर कभी वापस ना आने का फैसला किया लेकिन दक्तीर का फैसला कुछ और ही था, गौरफ ने मुझे ढूंड निकला और यहां ले आया यह सोचकर कि शायद मुझे देखकर श्वयत्ता की आवाज वापस आ जाए और आज जो मैं आपके सामने खड़ा हूँ वो उसी के प्यार और त्याग का एक परीचय है एक ऐसे इंसान का परीचय है जिसने तुम्हें प्यार किया, तुम्हारी पूजा की जो हमेशा तुम्हारे सामने रहकर भी कभी तुम्हारे सामने नहीं आया जिसे मिलने के लिए तुम हमेशा बेकरार रही वो शुक्चिन तक कोई और नहीं गौरव है हाश्वत्ता गौरव है तुम्हार किया? आहीं! मार ओ थारा? कर दो कर दो को श्वेता वो जोहरी तो मैं हो सकता हूँ लेकिन तुम्हें पारखने वाला पार्कि मैंने कोई और है कोई और है कोई और है कौन है सब्सक्राइब यह तुम्हार वेलुश है तुम्हारा शुप चिन तक है मैं जो भी हूँ जिस मुकाम पर हूँ उस शुपचिंता की बदौलत है जिने मैंने आज तक देखा ही नहीं उनके लिए मैं इतना ही कह सकती हूँ कि मैं हमेशा उनकी आभारी रहूँगी आप खड़ी क्यों है बैठी है ना ठीक है मैं बैठी बोल जाता हूँ मैं अपनी बेठी की खुश्यां तुमसे मांगने आई हूँ मैं चाहती हूँ कि श्वेता ही मेरे घर की बहु बनी क्या हूँ पकड़ लिया नहीं काश में उन्हें एक बार देख पाती है एक एसे इंसान का परीचय है जिसने तुम्हें प्यार किया तुम्हारी पूजा की जो हमेशा तुम्हारे सामने रहकर भी कभी तुम्हारे सामने नहीं आया है कर दो हमें आया है जाते जाते यही बस दुआ है मिरी आए वन्ना कोई जिन्दगी में तेरी तुझ को सुखी सनसार मिले अपने सजन का प्यार मिले मैं न रहूं तो क्या गम है क्यों अश्कों से ये आँखे नम है जग जोड़ दिया है चोरी चोरी प्या किया है चोरी चोरी करफ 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 कर दिए तक्टर कर न चेक्ड़ प्रिश झाल झाल